Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for Social Science. So Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट के videos free of cost provide किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ वीडियोस देखने के बाद ना तो आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है, ना ही कोई पैकेज परचेज करना है, because best quality content best teachers के साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ प्रोवाइड किया जाता है। आप Magnet Brains को फेसबुक पर, टेलीग्राम पर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, सो that कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप यहाँ पर मिस ना करें। सो, आज मैं class 8 के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए Social Science का एक नया सेशन यहाँ पर लेकर आया हूँ और ये जो सेशन यहाँ पर होगा ये हम civics का सेशन यहाँ पर करेंगे। ठीक है, मैं आपको हिस्ट्री की क्लासेस भी प्रोवाइड करता हूँ, ज्योग्राफी भी मैं यहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ, साथ ही साथ जो civics की क्लास है, ठीक है, ये भी मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। मतलब हम लोग एक साथ यहाँ पर मिक्स करके जो सारी अलग अलग तरीके की क्लासेस होती हैं class 8 की, वो यहाँ पर कर रहे हैं। ठीक है, तो आज का जो हमारा ये चैप्टर यहाँ पर होगा ये है हमारा चैप्टर नंबर 8, है ना, मतलब कि चैप्टर नंबर 8 के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। और चैप्टर नंबर 8 जो है वो यहाँ पर किससे रिलेटेड है, ये है confronting marginalisation. ठीक है, तो इससे पहले वाला जो चैप्टर था उसमें मैंने आपको बताया था कि जो मार्जिनलाइज यहाँ पर लोग होते हैं या फिर जो Marginalisation यहाँ पर होता है वो होता क्या है, है ना। मतलब मैंने आपको ये बताया था कि जैसे मेन स्ट्रीम में जितने भी अलग अलग तरीके के बेनिफिट्स यहाँ पर होते हैं वो सब चीज़ें इनको मिल नहीं पाती हैं और किसी न किसी रूप में यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि सोसाइटी में ये आपको एक्सक्लूडेड यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो मैंने आप लोगों को ट्राइबल लोगों का भी एग्जाम्पल यहाँ पर दिया था, है ना, कि ट्राइबल लोगों के साथ किस तरीके से यहाँ पर जो है वो बिहेवियर दिखाया गया और किस तरीके से वो अपने आप को एक्सक्लूडेड यहाँ पर फील करते हैं और आज के टाइम पीरियड पर वो मार्जिनलाइज यहाँ पर हैं। फिर हमने एक यहाँ पर कम्युनिटी के बारे में बात करी थी, मुस्लिम कम्युनिटी का एग्जाम्पल दिया था, उसमें जो अलग अलग तरीके की रिपोर्ट्स यहाँ पर निकल आ रही थी उसमें भी यहाँ पर यह बताया गया था कि भाई जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो भी यहाँ पर किसका शिकार है, वो भी Marginalisation का यहाँ पर शिकार है, मतलब कि उसको थोड़ा सा एक्सक्लूड कर दिया गया है। जो सारे के सारे लोग मेन स्ट्रीम में आपको देखने को मिलेंगे, अलग अलग तरीके के बेनिफिट यहाँ पर अवेल कर रहे हैं, चाहे वो लिटरेसी रेट हो, चाहे वो बेसिक कम्युनिटीज़ हो, चाहे वो जॉब्स वगैरह हो जिसमें हम सरकारी जॉब की बात करते हैं, उन सब चीज़ों से ये लोग दूर हैं और इसी वजह से इनको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, एक्सक्लूडेड बोलते हैं, मार्जिनलाइज यहाँ पर हम इनको कह सकते हैं। ठीक है, तो अब हमको यहाँ पर क्या हुआ कि पिछले चैप्टर में ये समझ में आ गया कि जो Marginalisation यहाँ पर होता है वो होता क्या है, है ना। लेकिन अब यहाँ पर ये बात करिए कि अगर मान लीजिए कि किसी पर्सन को अगर हम मार्जिनलाइज यहाँ पर कर देंगे, है ना, मतलब उसको हमने यहाँ पर क्या कर दिया है कि पूरी तरीके से यहाँ पर अलग कर दिया है, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि उससे प्रॉब्लम क्रिएट होती हुई दिखाई देगी। प्रॉब्लम क्रिएट होने का मतलब यहाँ पर यह है कि उनकी लाइफस्टाइल जो है वो यहाँ पर बहुत अलग तरीके से देखने को मिलेगी, उनको जो बेनिफिट्स यहाँ पर मिलने चाहिए वो बेनिफिट्स यहाँ पर नहीं मिलेंगे। तो ये जो Marginalisation है इसको यहाँ पर टैकल करना बहुत ज़रूरी है, इसको कन्फ्रंट करना बहुत ज़रूरी है। तो इस चैप्टर का जो बेसिक क्रक्स है वो यही है कि भाई Marginalisation जो है इनको कन्फ्रंट कैसे किया, है ना। वो सारे के सारे लोग जिनको यहाँ पर सोसाइटी से एक्सक्लूड कर दिया गया है उन्होंने यहाँ पर इस चीज़ का जो है वो कैसे यहाँ पर डटकर सामना किया। तो confronting marginalisation जो है वो इस चैप्टर का टाइटल है और ये कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है। इसका मतलब ये हुआ कि इस चैप्टर में आपकी बुक में लिखी हुई जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सब कुछ मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा, कुछ वैल्यू एडिशन कराऊंगा, अलग-अलग एग्जाम्पल देके टॉपिक को एक्सप्लेन करके, ताकि आपको चीज़ें जो हैं वो अच्छी तरीके से यहाँ पर समझ में आए। तो आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट ये है कि जब आप ये सेशन यहाँ पर देख रहे हो तो आप लोग यहाँ पर क्या करिएगा, अपनी एनसीईआरटी जो बुक है उसको एक बार ओपन कर लेना। एनसीईआरटी बुक एक बार अगर आप ओपन कर लोगे ना तो आपको ये पता चलेगा कि बुक में कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें दी हुई हैं और किस तरीके से हम उसको यहाँ पर समझ रहे हैं, है ना। ताकि जब बाद में कभी अगर आप बुक पढ़ो ना तो आपको ये नहीं लगना चाहिए कि पता नहीं ये चीज़ कहाँ पढ़ाई थी, है ना, कहाँ पर लिखी हुई है। इसलिए बुक साथ में लेकर चलोगे तो आपको बहुत सारी अलग अलग तरीके की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर सीखने को मिलेंगी, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब जो भी कहानी मैंने अभी तक आपको पिछले वाले स्टोरी की बताई या पिछले वाले चैप्टर का मैंने एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पर दिया है, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, उसी के आगे जो है वो चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि मैंने जो मार्जिनलाइज यहाँ पर लोग थे, कम्युनिटी थी, उसके पास हमने ये बताया कि भाई उनके पास क्या है कि वो एक्सक्लूडेड हैं, तो उनके पास पावर वगैरह जो है वो तो होगी नहीं, है ना। क्यों? क्योंकि वो माइनॉरिटी हैं और वो आपको साइड में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। वो यहाँ पर मेन स्ट्रीम में जो है वो यहाँ पर पार्ट नहीं है। तो इसी वजह से यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि एक प्रॉब्लम जो है वो यहाँ पर डिराइव होती हुई आपको दिखाई देती है कि उनके पास किसी भी तरीके की पावर नहीं है। सो बोला जा रहा है कि though powerless such groups have fought, protested and struggle against being excluded और dominated by the others, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पर क्या हुआ कि आप ये कह सकते हैं कि इस तरीके के जो ग्रुप्स थे उन्होंने यहाँ पर क्या किया, उन्होंने यहाँ पर लड़ाइयाँ लड़ी, ठीक है, उन्होंने यहाँ पर प्रोटेस्ट किया, उन्होंने यहाँ पर स्ट्रगल किया, किसके अगेंस्ट, क्यों? क्योंकि उनको यहाँ पर सोसाइटी में जो है वो एक्सक्लूड कर दिया गया था, या फिर आप ये कह सकते हैं कि इनके ऊपर जो है वो दूसरे लोग जो है वो डोमिनेट यहाँ पर कर रहे थे, है ना। मतलब इनको यहाँ पर माइनॉरिटी समझा जा रहा था, है ना, इनके पास कोई पावर थी नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पर क्या किया इन्होंने, अपना जो रेजिस्टेंस है वो यहाँ पर दिखाया कि हमको जो आपने एक्सक्लूड किया हुआ है, हमारे ऊपर जो आप डोमिनेट यहाँ पर कर रहे हो, ये पूरी तरीके से गलत है और हम इस चीज़ के लिए लड़ाई लड़ेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, स्ट्रगल करेंगे, ताकि हम लोगों को इक्वालिटी यहाँ पर देखने को मिले, हमारे साथ किसी भी तरीके का कोई डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर ना मिले और हम सभी लोग भी जो हैं वो यहाँ पर डेवलपमेंट की राह पर यहाँ पर आगे बढ़ सकें। तो इस वजह से इन्होंने यहाँ पर क्या करी, आवाज़ उठाई। They have attempted to overcome their situation by adopting a range of strategies in their long history. मतलब आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने यहाँ पर क्या किया कि जो भी इनकी सिचुएशन थी, है ना, जो इनको यहाँ पर एक्सक्लूड किया गया है, उसको यहाँ पर क्या करना, उसको यहाँ पर ओवरकम करने के लिए, दूर करने के लिए इन्होंने यहाँ पर क्या है कि अलग-अलग तरीके की जो है वो स्ट्रेटेजी यहाँ पर अपनाई कि इन स्ट्रेटेजीज के बेसिस पे क्या करेंगे कि हमारे साथ जो भी बुरी चीजें हो रही हैं उनको यहाँ पर समाप्त किया जाएगा। Religious solace, arm struggle, self improvement and education, economic uplift, there appears to be no way of doing things, ठीक है, no one way of doing things, ठीक है। तो मतलब आप ये कह सकते हैं कि जैसे यहाँ पर जो भी रिलीजियस यहाँ पर सोलेस वगैरह होता है, ठीक है, जो आप ये कह सकते हैं कि डिमॉन्स्ट्रेशन होते हैं, फिर आर्म्ड स्ट्रगल हो गया, है ना, फिर उसके बाद सेल्फ इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, एजुकेशन या फिर इकोनॉमिक अपलिफ्ट, है ना। इकोनॉमिक अपलिफ्ट का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि उनकी इकोनॉमिक सिचुएशन को यहाँ पर इंप्रूव करना।
There appears to be no one way of doing things. ठीक है, तो मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये सब चीज़ों से जो है हम यहाँ पर ये कहेंगे कि ये there appears to be no one way of doing things. ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है, जिनकी वजह से यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे जो इंप्रूवमेंट वगैरह की ज़रूरत थी, है ना, कि भाई अपना जो भी यहाँ पर अलग अलग तरीके के इनको बेनिफिट्स यहाँ पर चाहिए, या अलग अलग तरीके से यहाँ पर ये प्राप्त करना चाहते हैं। सो, इस चैप्टर में हम लोग यही पढ़ेंगे। We will read about some of the ways in which groups and individuals challenge existing inequalities. जो पहले यहाँ पर असमानताएं देखने को मिल रही थी, जो ये किसी को इंक्लूड किया जा रहा था, किसी को एक्सक्लूड किया जा रहा था, किसी को बेनिफिट ज़्यादा मिल रहे थे, किसी को कम मिल रहे थे, तो ये जो इनइक्वालिटीज़ आपको सोसाइटी में देखने को मिलती थी, है ना, इनको दूर कैसे किया जाए, वो सब चीज़ें जो है वो यहाँ पर इनके द्वारा करी गई और इस चैप्टर में जो है वो हम उन्हीं सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे। तो बेसिक मतलब यहाँ पर ये हुआ कि ये मैंने आपको एक इंट्रोडक्शन दिया, इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि भाई सोसाइटी में देखो प्रॉब्लम तो थी, है ना, अभी सोसाइटी में प्रॉब्लम है, वो लोग एक्सक्लूडेड यहाँ पर फील कर रहे हैं, तो उन चीज़ों को ख़त्म करना पड़ेगा। अदरवाइज क्या है कि अगर कोई एक बार पीछे छूट जाता है ना तो फिर वो पीछे ही रहता है। तो उसको अगर आप आगे लेकर आना चाहते हो तो यहाँ पर क्या है कि अलग अलग तरीके के प्रोविजंस के बेसिस पे उनको आप थोड़ा सा इंपावर करोगे ताकि बाकी लोगों के साथ वो कदम से कदम मिलाकर यहाँ पर आपको आगे बढ़ते हुए दिखाई दें। तो इस पूरे के पूरे चैप्टर में हम यही देखेंगे कि ये जो मार्जिनलाइज यहाँ पर लोग थे, है ना, उन्होंने अपनी सिचुएशन को इंप्रूव करने के लिए कौन कौन से अलग अलग जो तरीके थे उनको यहाँ पर उन्होंने यहाँ पर माना कि भाई हम इन तरीकों के बेसिस पे जो है वो यहाँ पर काम करेंगे और अपनी लाइफ को जो है वो यहाँ पर इंप्रूव करेंगे, जो इनइक्वालिटीज यहाँ पर देखने को मिल रही हैं उनको ख़त्म करेंगे। तो उन्हीं सब अलग अलग मेथड्स के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहली हेडिंग अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बोला गया इन्वोकिंग फंडामेंटल राइट्स, मतलब कि with the help of fundamental rights जो समाज में यहाँ पर इनइक्वालिटीज हैं उनको यहाँ पर क्या करना, खत्म करना। तो फंडामेंटल राइट्स के माध्यम से भी इन्होंने अपने आप को जो है वो एम्पावर करने की कोशिश करी। पहली बात यहाँ पर अगर हम देखेंगे, the constitution lays down the principle that make our society and polity democratic. ठीक है, आप सभी को पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में डेमोक्रेसी की बात यहाँ पर करी गई है, है ना, और इससे जो हमारा समाज है, इससे हमारी जो पॉलिटी है, ये आप ये कह सकते हैं कि ये किसका है, ये रूल ऑफ लॉ देखने को मिलेगा। साथ ही साथ दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जनता जो है उससे सारी की सारी पावर जो है वो निकल कर सामने आ रही है। मतलब हमारी जो सोसाइटी है, हमारी जो पॉलिटी है, ये यहाँ पर कैसी है, डेमोक्रेटिक है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में ये बात जो है वो क्लियरली मेंशन करी गई है। They are defined in and through the list of fundamental right that are important part of the constitution. ठीक है, और उसी में अगर आप देखेंगे तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो पार्ट नंबर थ्री है, पार्ट नंबर थ्री के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ, आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक, है ना, आर्टिकल नंबर 12 से लेकर 35 तक अगर हम देखेंगे तो ये आपको जो है ये अलग अलग तरीके के फंडामेंटल राइट्स देखने को मिलते हैं। टोटल छह फंडामेंटल राइट्स हैं। ठीक है, तीन ये हो गए और तीन ये, ये तो फंडामेंटल राइट ही लिखा हुआ है। तो टोटल आज के टाइम पीरियड पर कितने फंडामेंटल राइट हैं, छह फंडामेंटल राइट्स आपको देखने को मिलेंगे।
पहले सात हुआ करते थे, लेकिन जो राइट टू प्रॉपर्टी है उसको फंडामेंटल राइट से हमने 1978 में बाहर कर दिया है ना। मतलब उस टाइम पीरियड पर हमने एक अमेंडमेंट किया था जिसका नाम है फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, और वो 1978 में हुआ था, जिसकी बाद राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो फंडामेंटल राइट नहीं है। मतलब आज के टाइम पीरियड पर टोटल छह फंडामेंटल राइट कॉन्स्टिट्यूशन में आपको देखने को मिलेंगे। These rights are available to all Indians equally. अब ये जो भी फंडामेंटल राइट्स है ना, इसमें किसी भी तरीके का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। सभी के सभी जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो सभी भारतीयों को क्या है, बराबर रूप से यहाँ पर पर्याप्त करवाए गए हैं कि भाई ये सब चीजें जो है सभी इंडियंस को बराबर मात्रा में मिलेगी। As far as the marginalised are concerned, they have drawn on these rights in two ways. ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है कि जब भी हम मार्जिनलाइज यहाँ पर लोग के बारे में बात करेंगे, मतलब कि जो एक्सक्लूडेड यहाँ पर लोग हैं, है ना, जो थोड़ा पीछे रह गए हैं, उनके बारे में अगर हम बात करते हैं तो ये क्या करते हैं कि जो भी फंडामेंटल राइट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं ना, इनको दो तरीकों से जो है वो यहाँ पर ड्रॉ करेंगे, है ना। मतलब दो तरीके से इन फंडामेंटल राइट्स का जो है वो यहाँ पर उपयोग कर सकते हैं। अगर हम उन दो तरीकों के बारे में यहाँ पर बात करेंगे तो वो कौन सा है? First, by insisting on their fundamental rights they have forced the government to recognize their injustice done to them. ठीक है, मतलब कि क्या हुआ कि फंडामेंटल राइट्स को बेसिस बनाकर उन्होंने यहाँ पर क्या बताया कि भाई हमारे साथ जो है वो यहाँ पर क्या हुआ है, अन्याय आपको देखने को मिलेगा, है ना। मतलब इन्होंने क्या किया कि भाई देखिए फंडामेंटल राइट्स में आपने ये मेंशन किया हुआ है कि ऐसे होना चाहिए वैसे होना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो हमारे साथ यहाँ पर क्या है कि अलग अलग तरीके के जो इनजस्टिस हैं वो आपको देखने को मिल रहे हैं। तो एक बात तो यहाँ पर ये हो गई कि फंडामेंटल राइट को बेसिस बनाओ और उनको ये बोलो कि भाई गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर ये बनाओ कि फंडामेंटल राइट्स में इस तरीके से चीज़ें लिखी हुई हैं तो आपको हमारे इनजस्टिस को जो है वो यहाँ पर रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए जो भी अलग अलग तरीके के सॉल्यूशंस हैं वो आप हमको प्रोवाइड करो। एक तो ये तरीका हो सकता है। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि second, they have insisted that the government enforce these laws. ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है कि केवल लिखने मात्र से जो है है ना, वो यहाँ पर काम नहीं होगा कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन में अगर लिख दिया गया है तो उसके हिसाब से काम होने लग गया तो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी, है ना, काफ़ी आइडल सी सिचुएशन यहाँ पर बन जाएगी। लेकिन क्या होता है कि जो भी अलग अलग तरीके के लॉज आपको देखने को मिलेंगे उनका इंप्लीमेंटेशन जो है वो सही तरीके से होता नहीं है। और इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि जो ये मार्जिनलाइज यहाँ पर लोग आपको देखने को मिलेंगे, ये गवर्नमेंट से ये इंसिस्ट करते हैं कि जो भी यहाँ पर ये अलग अलग तरीके के लॉज आपको यहाँ पर दिए गए हैं, इनका आप यहाँ पर क्या करो, इन्फोर्समेंट करो, है ना, मतलब इनको यहाँ पर एप्लीकेबल बनाओ। जब इनको एप्लीकेबल बनाओगे तभी क्या होगा कि इस कानून के माध्यम से जो मार्जिनलाइज यहाँ पर लोग हैं उनको यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा। एक तो पहली बात ये हो गई कि फंडामेंटल राइट को बेसिस बनाकर जो है उन्होंने डायरेक्टली मांग कर ली कि भाई हमारे साथ जो अन्याय हुआ है इसको रिकॉग्नाइज करो और उसके लिए जो भी पॉसिबल सॉल्यूशन हो सकते हैं उनको आप प्रोवाइड करो। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि वो इसके इन्फोर्समेंट के बारे में बात कर सकते हैं, है ना, कि भाई ये जो पर्टिकुलर कानून बनाए हो इसका यहाँ पर क्या करो, इन्फोर्समेंट करो, क्योंकि इससे हमको कोई बेनिफिट यहाँ पर नहीं हो रहा है। तो ये दो तरीके से यहाँ पर होंगे।
In some instances the struggle of the marginalized have influenced the government to frame new laws in keeping with the spirit of the fundamental right. और इसीलिए क्या होता है कि जो अलग-अलग तरीके के जो मार्जिनलाइज लोग आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, उनके द्वारा जो प्रोटेस्ट की जाती है, जो डिमॉन्स्ट्रेशन यहाँ पर किया जाता है, जो स्ट्रगल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, तो सरकार क्या होता है कि कन्विंस होता है, है ना, कि भाई सरकार बोलता है कि हाँ भाई ठीक है, इनके साथ यहाँ पर गलत हुआ है, तो चलिए हम यहाँ पर क्या करते हैं कि कोई कानून जो है वो यहाँ पर बना देते हैं। और कानून जो बनाने की इनकी बात यहाँ पर निकल कर आ रही है, उसका बेसिस यहाँ पर क्या है, वो फंडामेंटल राइट्स है, है ना। फंडामेंटल राइट्स में इन चीज़ों को क्लियरली जो है वो डिफाइन किया गया है। तो फंडामेंटल राइट्स को बेसिस बनाकर जो है वो सरकार क्या करती है, इस तरीके की जो कानून है वो यहाँ पर बना देती है। आर्टिकल 17 अगर आप देखोगे, ठीक है, हमारे संविधान का आर्टिकल 17, आर्टिकल 17 में अगर आप देखोगे तो लिखा गया है कि constitution states that untouchability has been abolished. What this means is that no one and henceforth prevented Dalit from educating uh, themselves, entering temples, using public facilities, etc. मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि भाई जो अनटचेबिलिटी है, है ना, अनटचेबिलिटी को अगर हम हिंदी में देखेंगे तो इसको बोलते हैं अस्पृश्यता। तो अस्पृश्यता जब यहाँ पर देखने को मिलेगी तो वो यहाँ पर क्या होता है कि अनटचेबिलिटी मतलब पहले क्या होता था कि छुआछूत होता था, है ना, जैसे लोग यहाँ पर क्या करते थे कि इंसानों को छूते नहीं थे, है ना, कि दूर से रहो, है ना, हमारे पास बैठने की जरूरत नहीं है। तो इन सब चीज़ों से यहाँ पर क्या हुआ कि समाज का एक बुरा इमेज जो है वो यहाँ पर लोगों के सामने आ रहा था कि मतलब भारत जैसे महान देश में अनटचेबिलिटी यहाँ पर निकल कर आ रही है। तो आर्टिकल 17 में यहाँ पर यह मेंशन किया गया कि untouchability has been abolished. Abolish मतलब अनटचेबिलिटी जो है वो यहाँ पर क्या होगी, पूरी तरीके से समाप्त कर दी गई है। इसका मतलब यहाँ पर यह हुआ कि no one can henceforth prevent Dalit from educating themselves. मतलब इसका ये हुआ कि जब अनटचेबिलिटी यहाँ पर खत्म हो गई है तो पहले क्या होता था कि कुछ लोगों को ना स्पेशल तरीके के काम के लिए यहाँ पर समझा जाता था, है ना, एजुकेशन वगैरह, टेम्पल में एंटर करना, जो पब्लिक फैसिलिटीज वगैरह होती है उन सब चीज़ों का यूज़ करना, ये सब चीज़ें परमिट नहीं की गई थी। लेकिन जब अनटचेबिलिटी को यहाँ पर एबॉलिश किया गया तब आप यहाँ पर यह कह सकते हैं कि जो दलित लोग हैं जिनको यहाँ पर पहले एजुकेशन का अधिकार नहीं था, मंदिर वगैरह में नहीं जा सकते थे, है ना, उसके बाद जो पब्लिक फैसिलिटीज, पब्लिक फैसिलिटीज मतलब मान लीजिए कि कहीं पर सरकार ने पानी वगैरह पीने की व्यवस्था यहाँ पर कराई है, तो उसमें यहाँ पर क्या है कि भाई ऐसा नहीं करोगे आप कि आप दलित हैं तो आप यहाँ पर पानी नहीं पी सकते हो, ठीक है। पहले भी इस तरीके की बहुत सारी प्रॉब्लम थी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने भी इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर फेस करी और इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि दलित लोगों के अपलिफ्टमेंट के लिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने बहुत ही प्रोग्रेसिव वे में यहाँ पर काम किया। तो यहाँ पर ये याद रखिएगा कि आर्टिकल 17 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो यहाँ पर क्या है, वो ये है कि भाई अनटचेबिलिटी जो है वो यहाँ पर एबॉलिश कर दी गई है। It also means that it is wrong to practice untouchability and that this practice will not be tolerated by a democratic government. और इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि भाई जो भी यहाँ पर सरकार आपको देखने को मिलेगी वो यहाँ पर क्या करेगा कि कभी भी अनटचेबिलिटी को सपोर्ट नहीं करेगा, है ना। मतलब ये नहीं कह सकते हो कि आप सरकार में बैठे हुए हो और यहाँ पर आकर आपने ये बात कह दी कि भाई अनटचेबिलिटी जो है वो यहाँ पर सही है या उसको आप डिफाइन करने लग गए, ये सब चीज़ें जो है बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं होंगी और कोई भी इस बात को यहाँ पर टॉलरेट नहीं करेगा।
In fact untouchability is a punishable crime now. मतलब आज के टाइम पीरियड पर अगर आप ये जो छुआछूत वगैरह वाली चीजें होती हैं ना, इनको अगर आप फॉलो करोगे तो आपको क्या है कि ये पनिशेबल जो है वो क्राइम है, मतलब कि आपको सजा मिलेगी भाई साहब। तो इसीलिए यहाँ पर क्या होता है कि जो इस तरीके की चीजें हैं, है ना, वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई हैं। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो दलित लोग हैं पहले उनके साथ इस तरीके की जो प्रॉब्लम्स हैं वो देखने को मिलती थी। अब उन प्रॉब्लम्स को यहाँ पर क्या करना है, दूर करना है। तो उन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए इस तरीके का जो आर्टिकल 17 था वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किया गया। जैसे आर्टिकल राइट टू इक्वलिटी है ना, वो आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक है। तो उसमें ही आर्टिकल 17 जो लिखा हुआ है वो किससे रिलेटेड है, वो यहाँ पर दिया गया है कि भाई आप यहाँ पर क्या करोगे कि अनटचेबिलिटी जो है उसको यहाँ पर बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करोगे और अनटचेबिलिटी को हमें जो है वो एबॉलिश यहाँ पर करना है, ठीक है। उसके बाद आर्टिकल 15 अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर बोला गया है कि no citizen of India shall be discriminated against on the basis of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ, ठीक है। मतलब कि Rajasthan Royals, Chennai Super Kings और बैंगलोर, ठीक है, ये चीज है। यहाँ पर क्या हुआ, ये हो गया आपका रिलीजन, ये हो गया आपका रेस, ये हो गया आपका कास्ट, ये हो गया सेक्स और ये हो गया प्लेस ऑफ बर्थ। मतलब कि भारत के किसी भी नागरिक के साथ उसके धर्म के आधार पर, उसकी रेस के आधार पर, उसकी जाति के आधार पर, उसके लिंग के आधार पर, उसका जन्म कहाँ पर हुआ है, है ना, इसके बेसिस पे किसी भी तरीके का कोई भी जो डिस्क्रिमिनेशन है वो यहाँ पर नहीं किया जा सकता, है ना। ऐसी एक मूवी आई है आर्टिकल 15, अगर आप देखोगे तो आर्टिकल 15 जो है उसमें आप देख सकते हैं कि उस तरीके की एक मूवी भी आपको देखने को मिलेगी, है ना, जिसमें समाज में किस तरीके से लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन वगैरह यहाँ पर होता था, उन चीज़ों को यहाँ पर दिखाया गया, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। और उस मूवी में जो हीरो हैं वो आयुष्मान खुराना है। अगर आपको कभी समय मिलेगा, कभी इंटरेस्ट आपको लगेगा तो आप आर्टिकल 15 जो मूवी है वो ज़रूर देखिएगा, है ना। तो उसमें समाज में किस तरीके की चीज़ें यहाँ पर होती हुई आपको देखने को मिलती हैं, है ना, वो आप कह सकते हैं कि उस पिक्चर में यहाँ पर दिखाया गया है। This has been used by Dalit to seek equality where it is had been denied to them, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि अगर मान लीजिए कि जो दलित लोग हैं, है ना, उनके साथ कहीं पर भी क्या होता था कि गलत तरीके से ट्रीटमेंट होता था, है ना, या सिंपल शब्दों में अगर हम कहें तो उनके साथ अगर मान लीजिए कि कहीं पर भी कोई डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर होता था तो दलित लोग यहाँ पर क्या करते थे कि वो यूज करते थे आर्टिकल 15 का, कि भारतीय संविधान में आर्टिकल जो 15 है उसमें ये बात क्लियरली यहाँ पर लिख दी गई है कि आप यहाँ पर क्या करोगे भाई, हमारे साथ जो है वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हो, क्योंकि आर्टिकल में ये लिखा हुआ है कि रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के बेसिस पे भारत के किसी भी नागरिक के साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन जो है वो यहाँ पर नहीं होगा, है ना। ये बात जो है वो क्लियरली आर्टिकल 15 में मेंशन करी गई है, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी आपको यहाँ पर अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। और अगर मान लीजिए कि यहाँ पर क्या है, आर्टिकल 17 वाली किसी चीज का वॉयलेशन होगा तो वो आर्टिकल 17 को बेसिस बना लेंगे, है ना, कि भाई यहाँ पर क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है कि अनटचेबिलिटी जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर एबॉलिश्ड हो गई है। तो इसका मतलब ये है कि छुआछूत अगर आप यहाँ पर करेंगे तो उससे क्या होगा, आप यहाँ पर क्या है कि आपको एक पनिशमेंट जो है ऑफेंस की कैटेगरी में यहाँ पर आ जाएगा और आपको सजा वगैरह भी जो है वो देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आर्टिकल 17 और आर्टिकल 15 में आपने देखा कि कुछ चीजें यहाँ पर मेंशन करी गई हैं, ठीक है, जो यहाँ पर क्या है कि दलित लोगों को सपोर्ट करती हुई आपको दिखाई देती हैं।
Therefore, Dalit can invoke or drawn on a fundamental right or rights in situation where they feel that they have been treated badly by some individual or community or even by the government. ठीक है, तो अगर मान लीजिए कि उनको कहीं पर भी ऐसा लगता है कि उनके साथ जो यहाँ पर ट्रीटमेंट किया गया है वो गलत किया गया है, चाहे किसी इंडिविजुअल के द्वारा किया जाए, चाहे किसी कम्युनिटी के द्वारा किया जाए या किसी सरकार के द्वारा किया जाए, तो अगर कहीं पर भी उनको लगता है कि उनको बुरी तरीके से ट्रीट किया गया है, गलत तरीके से यहाँ पर ट्रीट किया गया है, तो जो दलित कम्युनिटी है वो यहाँ पर क्या कर सकती है कि जो फंडामेंटल राइट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर मेंशन किए गए हैं उनको यहाँ पर इन्वोक कर सकती है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि उनके बेसिस पे इक्वलिटी जो है वो यहाँ पर डिमांड कर सकते हैं कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन में इस तरीके की चीज़ें लिखी हुई हैं तो हमारे साथ जो डिस्क्रिमिनेशन है वो यहाँ पर ऐसा नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये क्लियरली जो बात है वो यहाँ पर आपको डिफाइन करी गई है। They have drawn the attention of the government of India to the constitution demanding that the government abide by it and and do justice to them. ठीक है, और उन्होंने यहाँ पर यह भी कह दिया है कि भाई फंडामेंटल राइट जो है, है ना, उनका वॉल्यूशन तो हो नहीं सकता। हमने जुडिशरी वाले चैप्टर में भी पढ़ा है कि अगर आपके फंडामेंटल राइट का कोई वॉल्यूशन यहाँ पर होता है तो you can directly approach कहाँ पर, हाई कोर्ट में और सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट में, दोनों जगह पर आप जा सकते हो। तो इसका मतलब यहाँ पर यह हुआ कि जब उनकी इक्वलिटी की बात यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स में करी गई है, कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर करी गई है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि government abide by it and do justice to them, मतलब कि फंडामेंटल राइट में जब चीज़ें लिखी हुई तो सरकार को इस चीज़ को मानना पड़ेगा और उनके साथ जो भी यहाँ पर अन्याय हो रहा है इसको दूर करना पड़ेगा और साथ ही साथ उनको यहाँ पर न्याय प्रोवाइड करना पड़ेगा। मतलब जो भी उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है या गलत चीज़ें हो रही हैं उनको यहाँ पर खत्म करने की आवश्यकता पड़ेगी। तो फंडामेंटल राइट के बेसिस पे वो लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि इक्वलिटी की बात यहाँ पर कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए because वो चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन करी गई हैं। अगली बात हम देखते हैं, likewise other minority groups have drawn on the fundamental right section of our constitution. और फिर जो अदर दूसरे आपको माइनॉरिटी ग्रुप्स वगैरह देखने को मिलेंगे ना, उनके साथ भी यहाँ पर क्या है कि अलग-अलग तरीके के जो अधिकार हैं वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर मेंशन किए गए हैं और उनके बेसिस पे क्या करते हैं कि वो सही तरीके से उनके साथ ट्रीटमेंट यहाँ पर हो, वो बात यहाँ पर वो मांगते हैं। ठीक है, मतलब उस चीज की मांग होती है। They have particularly drawn upon the right to freedom of religion and cultural and educational right. ठीक है, तो मतलब अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात हो रही है, है ना। फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात अगर हम करेंगे तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि आर्टिकल नंबर, ठीक है, 25 से लेकर 28 तक की बात हो रही है। कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट की बात करेंगे तो आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30, ठीक है, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 ये किसकी बात करता है, ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन और कल्चरल और एजुकेशनल राइट के बारे में यहाँ पर बात होती है। ठीक है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, सिंपल सी बात है कि भाई right to freedom of religion का मतलब ये है कि आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि जिस भी धर्म को आप मानना चाहते हो, है ना, उसको मान सकते हो, प्रोफेस कर सकते हो, प्रोपोगेट कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
आपके जो भी रिलीजियस अफेयर्स हैं उनको आप यहाँ पर क्या कर सकते हो कि मैनेज कर सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो भी अलग अलग तरीके की रिलीजन से रिलेटेड टॉपिक है, क्योंकि हमारे देश में दो तरीके की माइनॉरिटीज जो है उनके बारे में बात होती है, एक रिलीजियस माइनॉरिटी के बारे में और एक लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी। मतलब रिलीजन के बेसिस पे जो माइनॉरिटीज होंगी जिनका नंबर यहाँ पर कम होगा वो रिलीजियस माइनॉरिटीज कहलाएंगे। जो वो भाषा बोलते हैं उनके हिसाब से अगर नंबर कम होगा तो उनको हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, उनको जो है वो हम यहाँ पर लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज कहते हैं, ठीक है। तो fundamental right freedom of religion जो है ये आर्टिकल 25 से लेकर 28 में मेंशन किया गया है। और एजुकेशनल राइट या फिर आप ये बोल सकते हैं कि कल्चरल एंड एजुकेशनल जो राइट्स हैं ये आर्टिकल 29 और 30 में जो है वो क्लियरली यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो इसके बेसिस पे जो ये फंडामेंटल राइट्स हैं उनकी बात यहाँ पर होती है। In the case of cultural and educational rights, distinct culture and religious groups like the Muslim and the Parsis have the right to be guardian, ठीक है, of the content of their culture as well as the right to make decisions on how best this content to be preserved. तो इसका मतलब यहां पर क्या हुआ कि जब भी हम यहां पर कल्चर और एजुकेशनल राइट्स के बारे में बात करेंगे तो जो भी माइनॉरिटी ग्रुप यहां पर होता है, है ना, उसके अलग अलग जो है वो कल्चर यहां पर हो सकते हैं, उनकी अलग अलग भाषा यहां पर हो सकती है, है ना, उनके अलग अलग जो भी यहाँ पर कंटेंट है, ठीक है, जो पढ़ाया जाता है, समझाया जाता है, वो चीज़ें हैं। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि इसमें ये इनको अधिकार यहाँ पर दिया गया आर्टिकल 29 और 30 के तहत। ये अधिकार यहाँ पर क्लियरली दिया गया है कि जो माइनॉरिटी ग्रुप हैं, है ना, जैसे मुस्लिम्स हो गए, पारसीज हो गए, उनको यहाँ पर क्या है कि उनको यहाँ पर जो है वो गार्डियन यहाँ पर बनाया गया है कि भाई आप अपने कल्चर का, लैंग्वेज का, जो भी आपकी स्क्रिप्ट होती है, है ना, जिस तरीके से आप यहाँ पर चीज़ों को लिखते हो, उनको आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि उनके ऊपर आप डिसीजन ले सकते हैं और आपको अपना कंटेंट जो है वो किस तरीके से प्रिजर्व करना है, है ना, मतलब उसका जो कंजर्वेशन यहाँ पर होगा वो किस तरीके से आप करोगे। जैसे रिलीजियस यहाँ पर क्या है कि इंस्ट्रक्शंस वगैरह की बात होती है, है ना, मतलब आप देखेंगे मदरसाज वगैरह जो होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि उनका जो कल्चर है, उनका जो रिलीजन है, उनके जो स्क्रिप्ट हैं, अलग अलग तरीके की जो चीज़ें होती हैं उनको वो किस तरीके से कंजर्व यहाँ पर करना चाहते हैं, इन सब चीज़ों की जो स्वतंत्रता है वो यहाँ पर किस में दी गई है, वो कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई है। मतलब जो भी अलग अलग तरीके के माइनॉरिटी ग्रुप आपको देखने को मिलते हैं, उन माइनॉरिटी ग्रुप्स को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या होता है कि सारे के सारे जो अधिकार यहाँ पर दिए गए हैं अपनी संस्कृति को, कल्चर को, लैंग्वेज को प्रिजर्व करने की गारंटी जो है वो किस में दी गई है, वो कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली यहाँ पर मेंशन करी गई है। रिलीजन तो आप यहाँ पर प्रोपोगेट कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रोफेस कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन साथ ही साथ आप अपना कल्चर, अपनी लैंग्वेज वगैरह को भी यहाँ पर प्रिजर्व कर सकते हैं, इसका भी पूरा अधिकार आपको यहाँ पर दिया गया है। Thus by granting different forms of cultural right, the constitutional या constitution tries to ensure cultural justice to such groups. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि जब आपको कल्चरल राइट्स यहाँ पर दिए गए हैं, है ना, मतलब आप उसको प्रिजर्व कर सकते हो, उनका जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो यहाँ पर आप कर सकते हो, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है कि जो कल्चरल यहाँ पर जस्टिस है वो आपको यहाँ पर दिया गया, मतलब कि जो सांस्कृतिक न्याय यहाँ पर होता है वो चीजें आपको यहाँ पर प्रोवाइड करी गई हैं कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। The constitution does this so that the culture of this group is not dominated nor wiped up by the culture by the majority community. मतलब इसका यहाँ पर क्या है कि सिंपल सी बात यहाँ पर यह है कि आप ये कह सकते हैं कि जैसे मेजॉरिटी कम्युनिटी होता है, ठीक है, जैसे हमारे देश में हिंदू कम्युनिटी यहाँ पर क्या है, मेजॉरिटी है, तो उनके द्वारा यहाँ पर क्या किया जाए कि जो माइनॉरिटी ग्रुप्स हैं उनको यहाँ पर डोमिनेट ना किया जाए, और या तो आप ये कह सकते हैं कि जो उनके कल्चर यहाँ पर होते हैं उनको यहाँ पर पूरी तरीके से समाप्त ना किया जाए। इस वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है, है ना, उसको यहाँ पर ये अधिकार नहीं दिए गए। लेकिन प्रॉब्लम किसको हो सकती है, माइनॉरिटी जो ग्रुप है उनको प्रॉब्लम हो सकती है। तो माइनॉरिटी जो ग्रुप है उनको यहाँ पर आर्टिकल 29, 30 और जो आर्टिकल 25 से 28 है फ्रीडम ऑफ रिलीजन, उसके बारे में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या किया गया कि ये चीज़ें एकदम क्रिस्टल क्लियर कर दी गई हैं कि माइनॉरिटी जो है वो अपने कल्चर को प्रिजर्व कर सकते हैं और जो भी यहाँ पर रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस वगैरह होती हैं वो लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं ताकि उनकी लैंग्वेज, उनकी स्क्रिप्ट वगैरह जो है वो इन फ्यूचर यहाँ पर कंजर्व रहे। अदरवाइज अगर मान लीजिए कि मेजॉरिटी कम्युनिटी के पास पूरा का पूरा अधिकार यहाँ पर चला जाएगा तो मेजॉरिटी कम्युनिटी क्या करेगी, वो जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके ऊपर रूल करती हुई दिखाई देगी, डोमिनेट करती हुई दिखाई देगी, जिसकी वजह से हो सकता है कि उनके कल्चर, ट्रेडिशन वगैरह जो हैं वो यहाँ पर पूरी तरीके से समाप्त हो जाएं। और इसीलिए याद रखिएगा फंडामेंटल राइट्स की जब भी हम यहाँ पर बात करते हैं, जो माइनॉरिटी ग्रुप्स यहाँ पर हमको देखने को मिलते हैं उनको हमने अधिकार प्रोवाइड किए गए हैं कि भाई वो लोग यहाँ पर क्या करें कि अपने आप को थोड़ा सा इंपावर यहाँ पर कर सकें, क्योंकि मेजॉरिटी जो लोग रहेंगे उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना, जो लोग लेकिन यहाँ पर माइनॉरिटी रहेंगे जिनका नंबर यहाँ पर कम रहेगा उनको इन फ्यूचर यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। तो उस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए इस तरीके के जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उनको क्लियरली जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। I hope ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। किसी भी तरीके का कोई भी डाउट अगर यहाँ पर होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ताकि मैं आपको सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर सकूँ, ठीक है। अगर कोई डाउट रह जाता है, वैसे तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर ही मैं चीज़ों को समझा दूँ, लेकिन कई बार क्या होता है कि आपके मन में कुछ अलग तरीके की चीज़ें चलती रहती हैं, है ना, तो अगर कुछ भी यहाँ पर रीजनेबल है तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए अब अगली बात करेंगे लॉज फॉर द मार्जिनलाइज, ठीक है, जो मार्जिनलाइज लोग हैं उनके लिए कानून है ना, अब उसकी बात करते हैं। देखिए government makes the laws to protect its citizen, ठीक है, मतलब कि सरकार जो है वो यहाँ पर क्या करती है कि अलग-अलग तरीके के लॉज यहाँ पर बनाती है ताकि वो अपने नागरिकों को जो है वो यहाँ पर क्या करे, वो प्रोटेक्ट यहाँ पर कर सके। Yet this is not the only way in which it takes action, लेकिन ये केवल अकेला ये तरीका यहाँ पर नहीं है कि केवल इसी तरीके से जो है वो लोग यहाँ पर आपको एक्शन लेते हुए दिखाई दें। There are specific laws and policies for the marginalise in our country, मतलब हमारे देश में जो लोग यहाँ पर थोड़ा एक्सक्लूडेड हैं, ठीक है, जिनको यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट की आवश्यकता है, जो माइनॉरिटी ग्रुप्स आपको देखने को मिलेंगे, अगर उनके केस में हम देखेंगे तो हमारे यहाँ पर क्या है कि उनके लिए एक स्पेसिफिक लॉज और पॉलिसीज आपको देखने को मिलती हैं, जो कि हमारे देश में जो मार्जिनलाइज यहाँ पर लोग हैं उनको यहाँ पर क्या करते हैं कि गवर्न करने के लिए बनाए जाते हैं।
There are policies or scheme that emerge through other means like setting up a committee or by understand, uh, undertaking a survey. मतलब आप ये कह सकते हैं और भी अलग-अलग तरीके की यहाँ पर पॉलिसीज स्कीम्स हैं, ठीक है। जैसे क्या होता है कि कभी अगर लगता है कि ये प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिल रही है तो सरकार क्या करती है कि जो कमेटी है वो यहाँ पर बना देती है। कमेटी बनाने का पर्पस यहाँ पर क्या होता है कि कमेटी उस चीज़ की जांच पड़ताल जो है वो पूरी तरीके से करेगी और जो भी रिकमेंडेशंस होंगी वो आपको बताई जाएगी। जैसे मैंने आपको सच्चर कमेटी के बारे में पढ़ाया था, मुस्लिम कम्युनिटी के लिए जो बनाई गई थी। और फिर यहाँ पर सर्वे वगैरह जो है वो कंडक्ट करवा दिए जाते हैं कि एक पर्टिकुलर जो यहाँ पर मार्जिनलाइज यहाँ पर ग्रुप है, है ना, उसके एरिया में जाके कंडक्ट कर लो भाई, बेसिक जो एम्यूनिटीज़ है वो कितनी मिल रही हैं, एजुकेशन का लेवल यहाँ पर क्या है। तो इससे भी हम क्या करते हैं कि अलग-अलग तरीके के जो प्लान्स हैं उनको हम यहाँ पर इंप्लीमेंट करते हैं। अब जो भी यहाँ पर ये कमेटीज़ के द्वारा रिकमेंडेशन यहाँ पर दी जाएंगी या जो सर्वे के द्वारा यहाँ पर चीज़ें निकल कर सामने आएंगी, तो उनको ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट यहाँ पर क्या करेगी कि भाई अलग-अलग तरीके की जो पॉलिसीज़ हैं वो उनके द्वारा बनाई जाएंगी। पॉलिसीज़ बनाने का बेसिक एम यहाँ पर क्या होता है कि जिस भी ग्रुप के लिए वो पॉलिसीज़ यहाँ पर बनाई जा रही हैं, है ना, उनको डायरेक्ट बेनिफिट यहाँ पर हो। तो इसलिए बोला जा रहा है कि the government then makes an effort to promote such policies in order to give opportunities to specific group. मतलब जो भी उसका पर्पस यहाँ पर था, जिस पर्पस के लिए वो पॉलिसीज यहाँ पर बनाई गई हैं, उस पर्टिकुलर ग्रुप को उसका बेनिफिट यहाँ पर मिलना चाहिए। तो एक ये भी तरीका आपको देखने को मिलता है जिसकी वजह से अलग-अलग तरीके की जो लोग हैं, ठीक है, उनको बेनिफिट यहाँ पर मिलेंगे। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। आप फंडामेंटल राइट्स वगैरह के बारे में जब आप आगे की क्लासेस में जाओगे ना तो थोड़ा और अच्छी तरीके से पढ़ोगे। जैसे आर्टिकल 25 में यहाँ पर ये मेंशन किया गया है कि भाई सिंपल सी बात यहाँ पर यह है कि आप किसी भी धर्म को मान सकते हो, है ना, उसको प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रोफेस कर सकते हो, प्रपोगेट कर सकते हो। ये आर्टिकल 25 में लिखा हुआ है। आर्टिकल 26 में यहाँ पर ये मेंशन किया गया है कि आप अपने रिलीजियस अफेयर्स को जो है वो यहाँ पर क्या कर सकते हो कि मैनेज कर सकते हो, है ना, कि भाई आपके धर्म में चीज़ें किस तरीके से होंगी उसके मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो आपको यहाँ पर दी गई है। आर्टिकल 27 में अगर आप देखोगे तो उसमें लिखा गया है कि आपके धर्म के प्रचार के लिए आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा, है ना, मतलब भाई अगर आपके धर्म का प्रचार आप चाहते हो तो आप टैक्स जमा करो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आर्टिकल 28 में यहाँ पर यह मेंशन किया गया है कि अगर मान लीजिए कि कोई रिलीजियस इंस्ट्रक्शन है तो उसको आप अगर चाहो तो ना भी अटेंड करो। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर क्या है कि कोई क्लास वगैरह है, है ना, या कोई प्रेयर वगैरह होती है, तो अगर आपको वो नहीं अटेंड करना है तो वो नहीं भी अटेंड कर सकते हो। ये आर्टिकल 28 में क्लियरली जो है वो यहाँ पर मेंशन किया गया है, ठीक है। लेकिन ये सब चीज़ें गवर्नमेंट से रिलेटेड हैं। प्राइवेट स्कूल में फिर आप यहाँ पर करोगे नहीं करोगे वो डिपेंड करता है, ठीक है, फिर आपको बोलना पड़ेगा। लेकिन गवर्नमेंट स्कूल में तो क्या होता है कि रिलीजियस जो इंस्ट्रक्शंस वगैरह होती हैं ना वो दी ही नहीं जाती। फिर उसके बाद आर्टिकल 29 जो अगर हम देखेंगे तो उसमें ये बोला गया है कि माइनॉरिटीज जो है वो अपने इंटरेस्ट को यहाँ पर कंजर्व कर सकते हैं, जैसे अपनी लैंग्वेज हो गई, स्क्रिप्ट वगैरह, इसको यहाँ पर कंसेप्ट जो है वो कंजर्व कर सकते हैं। और आर्टिकल 30 में जो है वो यहाँ पर बोला गया है कि माइनॉरिटीज जो है वो एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूशन वगैरह होते हैं उनको यहाँ पर रन कर सकते हैं ताकि अपनी संस्कृति को जो है, लैंग्वेज को जो है वो यहाँ पर कंजर्व कर सकें। तो ये अलग-अलग तरीके की चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। जब आप आगे की क्लास में जाओगे ना तो आपको ये चीज़ें सीखने को मिलेंगी।
अब हम अगली बात करेंगे लॉज फॉर द मार्जिनलाइज वाला जो सेक्शन है, ठीक है। जैसे अभी मैंने यहाँ पर आपको लॉज इन्वोकिंग फंडामेंटल राइट्स बनाए, मैंने लॉज फॉर द मार्जिनलाइज जो है वो सेक्शन यहाँ पर कवर करा रहा हूँ। अब इसमें अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि promoting social justice. Social justice का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, सोशल जस्टिस का बहुत साधारण सा मतलब है हिंदी में, इसको बोलते हैं हम सामाजिक न्याय, ठीक है। तो सामाजिक जो न्याय है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो अब इसमें यहाँ पर क्या क्या चीज़ें समझाई गई हैं ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहली बात, as part of their effort to implement the constitution, both state and central government create specific scheme for implementation in tribal areas और in areas that have high Dalit population. तो यहाँ पर क्या होता है कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि टू इम्प्लीमेंट द कॉन्स्टिट्यूशन है ना, मतलब अपने अपने जो भी यहाँ पर चीज़ें होती हैं कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रोविजंस यहाँ पर दिए गए हैं इनका इम्प्लीमेंटेशन करना है, है ना, क्योंकि जब तक चीज़ें इंप्लीमेंट यहाँ पर नहीं होंगी तब तक उससे जो यहाँ पर रिक्वायर्ड आउटकम होंगे वो आपको नहीं मिलेंगे। तो अपने जो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन है उसको इंप्लीमेंट करने के लिए क्या होता है कि जो भी स्टेट गवर्नमेंट है, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है, दोनों की बात हो रही है, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट, ये स्पेसिफिक जो भी स्कीम्स होती हैं वो यहाँ पर क्या करती हैं कि उनको यहाँ पर जो है आप ये कह सकते हैं कि क्रिएट करती हैं, है ना, ताकि यहाँ पर क्या किया जाए कि जो भी इसका इंप्लीमेंटेशन है वो ट्राइबल एरियाज में या फिर आप कह सकते हैं कि जहां पर भी हाई दलित पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगा, है ना, जहां पर एससी पॉपुलेशन है या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो ट्राइबल एरियाज हैं उनके लिए यहाँ पर क्या किया जाएगा कि अलग अलग तरीके की जो स्कीम्स होती हैं वो बनाई जाती हैं और ये कोशिश करते हैं कि उन सभी एरियाज में जो है इनका सही तरीके से इंप्लीमेंटेशन यहाँ पर हो। For example, the government provides for free और subsidise hostel for student of Dalit and Adivasi communities so that they can avail of education facilities that may not be available in their localities. ठीक है, तो अगर आप देखेंगे तो क्या होता है कि जो सरकार है ना वो यहाँ पर क्या करेगा, या तो वो आपको फ्री प्रोवाइड करता है या फिर सब्सिडाइज हॉस्टल। ठीक है, मतलब हॉस्टल्स का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जो हॉस्टल वगैरह होते हैं ना, जैसे S C S T hostel के बारे में आपने सुना होगा, तो या तो वो फैसिलिटी बिल्कुल जो है वो फ्री में हो सकती है या तो बहुत कम दाम में होती है। तो इससे यहाँ पर क्या होगा कि एजुकेशन वाले जो बेनिफिट्स हैं वो यहाँ पर एससी और एसटी स्टूडेंट जो होते हैं उनको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं। तो हो सकता है कि वो चीज़ें उस पर्टिकुलर कॉलेज वगैरह में पढ़ाई कर रहे हो जहाँ पर वो अवेलेबल ना हो, है ना, तो इस वजह से यहाँ पर क्या होगा कि उनकी लोकेलिटीज़ में नहीं है, किसी दूसरी जगह पे अगर हैं तो वो यहाँ पर जो एससी और एसटी के लिए हॉस्टल्स वगैरह होते हैं उनको यहाँ पर अवेल कर सकते हैं, उसका बेनिफिट वो लोग यहाँ पर ले सकते हैं। In addition to providing certain facilities, the government also operate through the laws to ensure that concrete steps are taken to end inequality in the system. मतलब यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो भी फैसिलिटीज हैं वो तो यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही हैं, लेकिन साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो सरकार यहाँ पर क्या करते हैं कि कठोर कदम जो है वो यहाँ पर उठाते हैं।
कठोर कदम उठाने से यहाँ पर क्या होगा कि समाज में जो भी यहाँ पर इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी मतलब जो असमानता आपको देखने को मिल रही है, उसको यहाँ पर क्या किया जा सके, उसको यहाँ पर दूर कर सकें। तो यहाँ पर क्या है कि फैसिलिटीज तो आप दे ही रहे हो, लेकिन आप इस तरीके के एक्शन भी यहाँ पर ले रहे हो कि भाई समाज की जो असमानता है उसको हम यहाँ पर दूर कर सकें। जैसे अगर आप देखोगे तो इसी तरीके की एक पॉलिसी है जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको बोलते हैं reservation policy, that today is both significant and highly contentious. ठीक है, कंटेंटियस मतलब आप ये कह सकते हैं कि कॉन्ट्राडिक्टरी, लोग इसके ऊपर जो है कुछ लोग सही भी बोलते हैं, कुछ लोग गलत भी बोलते हैं। रिजर्वेशन पॉलिसी देखो यहाँ पर क्या है कि रिजर्वेशन पॉलिसी मतलब होता है अफर्मेटिव एक्शन। ठीक है, ये क्या है कि ये अफर्मेटिव एक्शन है, मतलब हमारे जो यहाँ पर देश है उसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें यहाँ पर मेंशन किया गया है कि अफर्मेटिव एक्शन यहाँ पर करना पड़ेगा। देखिए क्या होता है कि हमारे समाज में ना कई सारी सोसाइटी ऐसी हैं जिनके साथ बहुत पहले से जो है वो बहुत बुरी तरीके से बर्ताव यहाँ पर किया गया है, मतलब बहुत ही ऑपरेस्ड यहाँ पर आपको वो लोग देखने को मिलेंगे। एजुकेशन की फैसिलिटीज़ यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। आज भी जो उनका सामाजिक और आर्थिक रूप से स्तर है वो बहुत पीछे है, मतलब कि सोशियो और इकोनॉमिक जो कंडीशंस आपको देखने को मिलेंगी वो बहुत बैकवर्ड हैं। तो उनको हमको यहाँ पर क्या करना है कि आगे लेकर आना पड़ेगा। तो अगर हम ये लोग ये रिजर्वेशन नहीं रखेंगे ना तो क्या है कि उनको हम आगे लेकर नहीं आ सकते हैं, और इसीलिए क्या करना पड़ेगा कि उनका इक्वल रिप्रेजेंटेशन करने के लिए रिजर्वेशन पॉलिसीज यहाँ पर लेकर आई गई। मेरा कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि रिजर्वेशन जो पॉलिसी है, अब कई लोगों के मन में आ रहा होगा कि सर आपको क्या लगता है कि रिजर्वेशन पॉलिसी सही है या गलत है या क्या है, है ना। कई लोग मेरे मन की भी इच्छा यहाँ पर जानना चाह रहे होंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो बिल्कुल सही है। हमारे देश में जो रिजर्वेशन पॉलिसी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने यहाँ पर बनाई है, इसका पर्पस यहाँ पर यह है कि समाज के जो पिछड़े लोग हैं, जिनके साथ बहुत सालों से जो है वो यहाँ पर क्या हुआ कि डिस्क्रिमिनेशन आपको देखने को मिला, उनके जीवन में परिवर्तन जो है वो कुछ सालों में यहाँ पर नहीं हो जाएगा। तो रिजर्वेशन जो है वो यहाँ पर ज़रूरी है, लेकिन सबसे दुखद बात यहाँ पर यह है कि रिजर्वेशन का बेनिफिट जिसको यहाँ पर मिलना चाहिए उनको वो बेनिफिट यहाँ पर मिलता नहीं है। आज के टाइम पीरियड पर जिनकी फैमिली बहुत अच्छा यहाँ पर कर रही है, है ना, बहुत अच्छी नौकरी में है, अच्छी एजुकेशन यहाँ पर मिल रहे हैं, वो लोग भी यहाँ पर क्या करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो रिजर्वेशन उनको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है उसके बेनिफिट्स को यहाँ पर अवेल करते हैं। तो रिजर्वेशन पॉलिसी अच्छी है, लेकिन ये तब और अच्छी होगी जब इसका बेनिफिट किसको मिलेगा, उन लोगों को मिलेगा जिसको समाज में बहुत आवश्यकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए, मैं एक सिर्फ आपको एग्जाम्पल समझा रहा हूँ, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि कोई एक कम्युनिटी है जो एससी कम्युनिटी है, है ना। अब एससी कम्युनिटी में यहाँ पर क्या है कि दो परिवार हैं, एक परिवार है जिसका नाम है ए और एक दूसरा परिवार है जिसका नाम है बी। अब अगर मान लेते हैं कि ए परिवार जो है, है ना, इसकी सालाना इनकम मतलब कि जो ईयरली इनकम है वो कितनी है, वो है डेढ़ लाख रुपए। एग्जाम्पल बता रहा हूं मैं यार, डेढ़ लाख रुपए तो मैंने बहुत बोल दिया।
ऐसे भी हमारे समाज में एससी कम्युनिटी है जिनको, जिनकी इनकम जो है वो हज़ार रुपये में है, ठीक है। ये डेढ़ लाख रुपए तो मैंने बहुत बता दिया आपको, लेकिन मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ये डेढ़ लाख रुपए है। और एक इसी तरीके से एक एससी पॉपुलेशन है जिनके यहाँ पर ईयरली इनकम कितनी है, वो पंद्रह लाख रुपए है, है ना। अब यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि इसको एक काम करते हैं, थोड़ा और मज़ेदार तरीके से समझने के लिए मैं इसको यहाँ पर क्या कर देता हूँ कि पचास हज़ार रुपये सालाना इनकम यहाँ पर कर देता हूँ। यहाँ पर सालाना इनकम कितनी है, फिफ्टीन लाख रुपीज़ है, लेकिन है दोनों एससी। तो एससी में क्या होगा कि इनको भी रिजर्वेशन मिलेगा, इनको भी रिजर्वेशन मिलेगा, लेकिन इनके यहाँ पर जो लाइफस्टाइल होगी वो बिल्कुल अलग होगी, है ना। मोबाइल में देख रहे होंगे, लैपटॉप भी होगा, अच्छे स्कूल में भी पढ़ रहे होंगे, फिर उसके बाद अलग अलग तरीके की एक्टिविटीज़ में भी यहाँ पर हैं। और यहाँ पर क्या हो रहा होगा, यहाँ पर सिचुएशन बड़ी ख़राब होगी, लेकिन क्योंकि दोनों एससी कम्युनिटी हैं तो दोनों को यहाँ पर क्या हो रहा है कि रिजर्वेशन जो है उसका बेनिफिट मिलेगा। तो मेरा कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि रिजर्वेशन की आवश्यकता किसको है भाई, इनको यहाँ पर आवश्यकता है, है ना। और इनको अगर रिजर्वेशन यहाँ पर मिल रहा है और इनको भी यहाँ पर मिल रहा है तो आप ये कह सकते हैं कि इनको जो चीज़ें हैं ना वो सही तरीके से यहाँ पर नहीं मिल पा रही हैं। क्यों? क्योंकि समाज में हमें उन लोगों को यहाँ पर आगे लेकर आना है जिनकी कंडीशन यहाँ पर ख़राब है। और इसलिए मैं यहाँ पर ये मानता हूँ कि रिजर्वेशन का बेनिफिट उन लोगों को मिलना चाहिए जिसको इसकी आवश्यकता है, जिनको नहीं मिलना चाहिए ये उनकी नैतिक जिम्मेदारी है, है ना। मतलब ये उनकी मोरल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आप यहाँ पर कह सकते हैं वो है कि भाई आप रिजर्वेशन को अवेल यहाँ पर ना करें। लेकिन वो क्या है कि क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोवाइड किया हुआ है तो कोई उनको यहाँ पर गलत नहीं बोल सकता है, ठीक है भाई। चलिए अब हमने यहाँ पर रिजर्वेशन पॉलिसी के बारे में बात करी है, तो अब हम यहाँ पर ये देखेंगे कि हमारे देश में जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो आखिर काम कैसे करती है। How does the reservation policy work, क्या तरीका है रिजर्वेशन पॉलिसी के काम करने का, वो हम देखते हैं। Government across India have their own list of scheduled caste और Dalit, scheduled tribes and backward and most backward caste, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो भी यहाँ पर अलग अलग सरकार हैं उनके पास एसटी हो गए, एससी हो गए, उसके बाद यहाँ पर जो ओबीसी होते हैं, ठीक है, ओबीसी में भी अगर आप देखोगे तो creamy layer, non creamy layer होते हैं। ओबीसी में भी अगर आप देखोगे तो ये मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस आपको देखने को मिलेंगी, है ना। मतलब ओबीसी में मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस का मतलब ये हुआ कि ओबीसी में अलग अलग जातियां हैं, लेकिन इसमें से भी क्या है कि कई लोग जो हैं वो आपको बहुत पीछे देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो वो यहाँ पर क्या है मोस्ट बैकवर्ड क्लास, ठीक है। तो इस तरीके की क्या है कि वो उनके पास लिस्ट होती है, और उसके बाद क्या होता है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है ना ये उनकी लिस्ट की बात हो रही है, और इसी तरीके से जो सेंट्रल गवर्नमेंट होता है ना उसके पास भी इसी तरीके की जो लिस्ट है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, जिसमें अलग अलग तरीकों की जातियों के बारे में बात की गई है। अगर मान लीजिए कि कोई भी स्टूडेंट है, है ना, applying to educational institutions and those applying for post in the government are expected to furnish proof of their caste or tribe status in the form of caste and tribe certificate. तो अब क्या होता है कि अगर मान लीजिए कि आप कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, है ना, मतलब कि अगर आपने किसी कॉलेज वगैरह में एडमिशन लेने के लिए या फिर आप ये कह सकते हैं कि अगर कोई गवर्नमेंट की पोस्ट है, गवर्नमेंट की पोस्ट मतलब अगर आप किसी कंपटीशन वगैरह की तैयारी कर रहे हो जिससे आपको सरकारी नौकरियां मिलेंगी, है ना, या फिर आप किसी कॉलेज वगैरह में एडमिशन यहाँ पर लेना चाहते हैं, तो दोनों केस में अगर आप देखोगे तो दोनों केस में यहाँ पर क्या होगा भाई, दोनों केस में आपको जो यहाँ पर आपका कास्ट या फिर जो भी आपका ट्राइब सर्टिफिकेट है वो जनरेट करना पड़ेगा, है ना। केवल मेरे बोलने मात्र से जो है वो काम नहीं होगा, हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पर जो कास्ट सर्टिफिकेट है, जाति प्रमाण पत्र जिसको हम हिंदी में कहते हैं, वो आपको यहाँ पर देना पड़ेगा, तभी यहाँ पर क्या होगा कि रिजर्वेशन का जो बेनिफिट है वो आपको देखने को मिलता है। Many government and educational institution also ask for candidate to mention their caste tribe status. मतलब वो लोग क्या करते हैं कि जो भी कास्ट होता है, जो भी ट्राइब होता है, उसका स्टेटस भी यहाँ पर मांगते हैं, है ना, कि भाई आपको जो भी यहाँ पर माइन्यूट डिटेल्स होती हैं वो भी यहाँ पर मेंशन करनी पड़ेंगी, ताकि वो जो यहाँ पर ऑफिस वगैरह वाले हैं वो लोग यहाँ पर क्या कर सकें कि उसको जो है वो यहाँ पर क्या करें, क्रॉस वेरीफाई करें। If a particular Dalit caste or a certain tribe is on the government list, then a candidate from the caste or tribe can avail the benefit of reservation. ठीक है, अगर आपने जो यहाँ पर कास्ट या जो ट्राइब आपने मेंशन करी है, अगर वो चीजें गवर्नमेंट की लिस्ट में यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी तो आपको जो है वो रिजर्वेशन का बेनिफिट जो है वो देखने को मिलेगा। अगर वो चीजें गवर्नमेंट की लिस्ट में नहीं है तो फिर आप ये कह सकते हैं कि उसका बेनिफिट आपको देखने को नहीं मिलेगा। For admission to colleges, specially to institutes of professional education such as medical college, government define a set cut off marks. ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, आजकल आप देखेंगे तो अगर मान लीजिए कि अलग अलग कैटेगरी का जो है वो यहाँ पर कट ऑफ आता है। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए कि आप अनरिजर्व्ड हैं, अनरिजर्व्ड मतलब यहाँ पर क्या है कि सामान्य कैटेगरी, जैसे अनरिजर्व्ड यहाँ पर मेल हो गए, फीमेल हो गए, ठीक है, फिर यहाँ पर एससी हो गए, फिर यहाँ पर एसटी हो गए, मेल फीमेल भी आजकल कई स्टेट में जो है वो देखने को मिलेगा। फिर आपको ये ओबीसी देखने को मिलेगा, और एक रिजर्वेशन होता है जिसको बोलते हैं ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस मतलब इकोनॉमिक वीकर सेक्शन। तो ऐसे जो होते हैं ना सभी कैटेगरीज, उनका यहाँ पर कट ऑफ जाता है। अब जैसे मान लीजिए कि आईआईटी का एग्जामिनेशन दोगे तो आईआईटी के कट ऑफ भी ऐसे ही आएंगे, नीट का एग्जामिनेशन दोगे तो ऐसे ही आएंगे। तो सब चीज़ों का कट ऑफ जो है वो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो अगर मान लीजिए कि आप किसी एक पर्टिकुलर कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो उसके जो कट ऑफ होंगे ना वो नंबर कम होगा। जैसे एससी और एसटी वाले हैं तो उनका जो कट ऑफ होगा वो यहाँ पर क्या है, थोड़ा कम होगा। तो अगर आपने वो कट ऑफ यहाँ पर क्लियर किया है तो आप फिर क्या होगे, एलिजिबल हो जाओगे, है ना। तब आपको क्या है कि उस पर्टिकुलर जॉब में या जो भी एजुकेशनल यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस होते हैं उनमें यहाँ पर दाखिला मिलेगा, है ना। लेकिन आपको वो कट ऑफ जो है वो यहाँ पर क्लियर करना पड़ेगा। तो कट ऑफ वाली जो चीज़ें हैं वो भी सरकार ने अब यहाँ पर स्टार्ट कर दी है। इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि not all Dalit and tribal candidates can qualify for admission but only those who have done reasonably well and secured marks above the cut off point. ठीक है, मतलब कि सभी लोगों को जो है वो यहाँ पर क्या होगा कि जो भी एडमिशन है, चाहे वो जॉब का एडमिशन हो, ठीक है, चाहे वो आप किसी कॉलेज वगैरह का एडमिशन है, तो वो सभी लोगों को नहीं मिलेगा, केवल उन लोगों को यहाँ पर इसके बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे जिन लोगों ने क्या किया कि जो सेटअप यहाँ पर कट ऑफ है, है ना, कि भाई ये कैंडिडेट का कट ऑफ इतना होना चाहिए, फिर मेरिट वगैरह बनेगी और उनके बेसिस पे क्या होगा कि फिर पूरा का पूरा जो एडमिशन वगैरह होगा वो यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। तो उस बेसिस पे क्या है कि ये बेनिफिट यहाँ पर मिलने वाला है। Government also offer special scholarship for these students, ठीक है। कई बार क्या होता है कि जो S C S T candidate वगैरह होते हैं, ठीक है, या जो पिछड़े यहाँ पर जाति के कैंडिडेट हैं, उनको अलग अलग तरीके की जो स्कॉलरशिप वगैरह होती है वो भी आपको देखने को मिलती है, ठीक है। कॉलेज वगैरह में जाओगे तो हो सकता है कि जो एडमिशन फीस वगैरह है वो यहाँ पर कम हो जाए, तो काफ़ी अलग अलग तरीके के जो बेनिफिट्स हैं वो यहाँ पर कैंडिडेट्स को जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं। In addition to policies, our country also has specific laws that guard against the discrimination and exploitation of marginalised communities. तो अब यहाँ पर क्या है कि जैसे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मैंने हेडिंग यहाँ पर क्या डाली है, यहाँ पर हेडिंग डाली है मैंने protecting the rights of Dalits and Adivasis, ठीक है। जो दलित लोग हैं एससी कम्युनिटी और जो आदिवासीज हैं एसटी कम्युनिटी, तो उनके जो भी यहाँ पर क्या होते हैं कि अधिकार होते हैं उनको कैसे हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, है ना, उनके क्या क्या प्रोविजन है उसके बारे में हम अब यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि अलग अलग तरीके की पॉलिसीज तो हैं ही हैं, है ना, कि गवर्नमेंट स्कीम वगैरह हो जाएगी, रिजर्वेशन पॉलिसी हो जाएगी, लेकिन हमारे देश में अगर आप देखोगे और country also has specific laws that guard against the discrimination and exploitation of marginalised communities. मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि जो यहाँ पर एक्सक्लूडेड कम्युनिटीज हैं, है ना, जिनकी स्थिति बहुत खराब हो चुकी है, तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, डिस्क्रिमिनेशन से बचाने के लिए, उनका शोषण रोकने के लिए अलग अलग तरीके के आपको कानून भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि हैज स्पेसिफिक लॉज, मतलब कि S C S T community जो है, है ना, जो मार्जिनलाइज यहाँ पर कम्युनिटी है, उनके लिए यहाँ पर क्या है कि अलग अलग तरीके के लॉज देखने को मिलेंगे जो उस पर्टिकुलर कम्युनिटी का डिस्क्रिमिनेशन या जो एक्सप्लॉइटेशन होता है उसको बचाने के लिए यहाँ पर आपको यूजफुल देखने को मिलता है। तो अलग अलग तरीके के कानून भी आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें अभी मैं आपको S C S T act 1989 के बारे में पढ़ाने वाला हूँ। तो उसमें अगर आप देखोगे ना तो उसमें अलग अलग तरीके के प्रोविजन जो है वो यहाँ पर दिए गए हैं, जिससे उस पर्टिकुलर कम्युनिटी के जो लोग हैं उनको हम एक्सप्लॉइटेशन और डिस्क्रिमिनेशन से यहाँ पर बचाएं। लेकिन उसके पहले हमको एक केस स्टडी जो है वो यहाँ पर पढ़नी पड़ेगी। केस स्टडी का मतलब यहाँ पर क्या है कि मैं आपको एक स्टोरी सुनाऊंगा और उस स्टोरी से देखेंगे कि हम यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें हैं जो यहाँ पर देख सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। पहली बात, the villagers of, यहाँ पर बोला गया है कि Jakmalgur are gearing up for a big festival, ठीक है। तो यहाँ पर एक विलेज है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है जकमालगुर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि एक बहुत बड़ा फेस्टिवल जो है वो यहाँ पर होने वाला था, इसलिए सभी जो गांव के लोग थे वो इसकी तैयारी कर रहे थे।
Once in five years the local deity is honoured and priest from twenty neighbouring village come for this five day event, है ना। मतलब कि पाँच साल में एक बार ये इवेंट होता है और आप ये कह सकते हैं कि करीब आसपास के जो फ्रॉम ट्वेंटी नेबरिंग जो यहाँ पर विलेजेस हैं, पंडित मतलब जो प्रीस्ट होते हैं, पुजारी, है ना, पंडित पुजारी जो होते हैं वो करीब बीस आसपास के जो गांव वगैरह होते थे उससे यहाँ पर आते थे। और ये टोटल पाँच दिन का जो इवेंट था, ठीक है, जकमलगुर में ये यहाँ पर होता था। तो उसको अटेंड करने के लिए आसपास के गांव से भी काफी सारे लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे। The ceremony begins with a member of the Dalit community washing the feet of all the priest and then bathing in the water used for this. ठीक है, आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या हुआ कि जो सेरेमनी थी वो कैसे यहाँ पर स्टार्ट हुई कि भाई एक दलित कम्युनिटी का मेंबर था, उसने क्या किया कि जितने भी यहाँ पर पंडित और पुजारी यहाँ पर आए थे, है ना, उनके यहाँ पर पैर जो है वो पानी से धोए और उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि and then bathing in the water use for this, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो भी पानी का यहाँ पर यूज किया गया, ठीक है, उनके पैर धोने के लिए, उससे वो दलित जो है वो यहाँ पर नहाता हुआ आपको देखने को मिला, है ना। इस तरीके की एक्टिविटी हुई। In Jakmalgur the person who perform this task belong to the, ठीक है, रत्नाम्स फैमिली। तो आप ये कह सकते हैं कि जिसने पूरा का पूरा टास्क यहाँ पर परफॉर्म किया पैर धोकर, ठीक है, उस पानी से नहाने का जो पूरी एक्टिविटी थी वो रत्नाम की फैमिली का एक मेंबर था, उसने यहाँ पर क्या किया कि इस टास्क को जो है वो यहाँ पर परफॉर्म किया। His father and grandfather had both perform the same task before him, है ना, मतलब रत्नाम की जो फैमिली थी उसमें अगर आप देखोगे तो उसके ग्रैंडफादर ने और उसके फादर ने दोनों ने ये सेम एक्टिविटी यहाँ पर उससे पहले परफॉर्म करी। Though they were never allowed to enter the temple, this ritual was viewed as a great honour bestowed on them on this special occasion. ठीक है, कभी भी जो दलित कम्युनिटी है उसको मंदिर में नहीं जाने दिया जाता था, लेकिन यहाँ पर क्या है कि ये जो पर्टिकुलर मैंने आपको एक्टिविटी बताई, इस एक्टिविटी को उनके लिए जो है वो यहाँ पर क्या माना जाता था कि ये बहुत बड़ी एक्टिविटी है, बहुत बड़ा सम्मान है। जिस इंसान को आज तक कभी यहाँ पर क्या किया गया कि कभी जो है वो यहाँ पर मंदिर में नहीं एंटर करने दिया गया, उसको यहाँ पर क्या है कि वो काम यहाँ पर मिला है कि भाई जो पंडित पुजारी हैं उनके पैर धोने का काम यहाँ पर दिया गया है। तो वो लोग इस चीज़ को बहुत सम्मान समझते थे कि भाई उनको ये अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिली है। ठीक है, तो रत्नाम की फैमिली भी इसी तरीके से सोच रही थी। अब यहाँ पर क्या हुआ कि जब उसके ग्रैंडफादर और फादर ने वो पैर वगैरह यहाँ पर धो दिए तो उसके बाद रत्नाम जो है उसकी यहाँ पर बारी आई। Ratnam was all of twenty years studying engineering in the nearby college, मतलब उसकी जो उम्र थी वो बीस साल की थी और बीस साल जब उसकी एज थी तो आप ये कह सकते हैं कि पास का जो इंजीनियरिंग कॉलेज यहाँ पर था, ठीक है, वहां पर क्या करता था कि वो पढ़ाई करता हुआ आपको देखने को मिलता था। तो जब उसकी बारी यहाँ पर आई ना तो उसने क्या कर दिया कि भाई मैं ये जो पर्टिकुलर रिचुअल है ना इसको परफॉर्म यहाँ पर जो है वो नहीं करूंगा, है ना। उसने मना कर दिया कि ये जो एक्टिविटी मेरे दादाजी ने, मेरे पापा ने यहाँ पर करी है, ये एक्टिविटी मैं करूंगा नहीं। तो he said that he had no faith in this practice and that his family members were forced to perform this ritual because they were Dalit. मतलब हमको इस सब चीज़ों पे क्या है कि ये जो प्रैक्टिस यहाँ पर है इस पे कोई विश्वास नहीं है और उसकी जो फैमिली मेंबर्स हैं उन्होंने इसलिए ये काम किया क्योंकि उनको यहाँ पर ज़बरदस्ती ये काम करवाया गया था। तो इस तरीके से जो है वो यहाँ पर क्या हुआ कि उसने अपनी बात यहाँ पर रखी।
Ratnam's refusal angered both the powerful caste in the village and the some families from his own community. जब रत्नाम ने यहाँ पर क्या कर दिया कि मना कर दिया कि मैं ये काम नहीं करूंगा, तो वहां पर जितने भी हायर कास्ट के लोग बैठे थे, मतलब उच्च जाति के लोग थे, उनको भी गुस्सा यहाँ पर आया। और रतनाम की खुद की जो कम्युनिटी थी, है ना, जो लोग यहाँ पर क्या करते थे, दूसरी कास्ट के लोगों को बड़ा उच्च समझते थे, उनको भी यहाँ पर गुस्सा आया कि हमारी कम्युनिटी का होकर इसने इस तरीके का काम जो है वो यहाँ पर कर दिया। तो हायर कास्ट वाले जो लोग थे उनको भी यहाँ पर दिक्कत हुई, और साथ ही साथ आप ये कह सकते हैं कि रतनाम की जो कम्युनिटी वाले लोग थे उनको भी यहाँ पर प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिली कि रतनाम ने आखिर ये मना क्यों किया। The powerful caste were shocked that such a young boy had the guts to refuse. मतलब कि पावरफुल जो कास्ट है ना, उनको ये लगा कि मतलब इस यंग लड़के में, मतलब ये युवा अवस्था में जो लड़का है इसके अंदर इतने जो है हिम्मत आई कैसे जो इसने यहाँ पर रिफ्यूज कर दिया। तो वो लोग भी यहाँ पर क्या है कि बहुत आश्चर्यचकित हो गए। They believe that it was Ratnam's education which allowed him to imagine that he could start comparing himself with them. मतलब कि यहाँ पर क्या है कि रतनाम ने जो ये इंजीनियरिंग कॉलेज वगैरह में पढ़ाई कर ली है ना, तो इसकी इंजीनियरिंग की पढ़ाई में या एजुकेशन की वजह से क्या है कि इसके अंदर इतनी हिम्मत आ गई कि ये अपने आप को हम सभी उच्च जाति वाले लोगों के साथ यहाँ पर कंपेयर करने लग गया। तो ये बात यहाँ पर लोग सोचने लग गए। Those from Ratnam's own caste were fearful of angering the powerful. ठीक है, तो जो इसकी खुद की कम्युनिटी के लोग थे, है ना, मतलब जो दलित कम्युनिटी के लोग थे, उनको ये लगा कि भाई ये जो पावरफुल कास्ट वाले लोग हैं ये लोग गुस्सा हो जाएंगे तब तो हमारी बड़ी शामत आ जाएगी। तो उन लोगों को इस बात का डर लगने लग गया कि ये गुस्सा हो गए तो फिर तो हमारी शामत आना पक्की है। तो उनको इस बात का डर था। Many worked on their field as daily wage labourers. कई लोग यहाँ पर जो दलित लोग थे वो क्या करते थे कि जो उच्च जाति के लोग थे उनके खेतों में काम करते थे लेबरर्स की तरह। और आप ये कह सकते हैं कि डेली वेज वाला काम होता था, तो डेली जो है उनको यहाँ पर पैसे मिलते थे और उनके खेत का काम भी हो जाता था और उनकी लाइफस्टाइल जो है वो भी यहाँ पर चलती थी। If the dominant caste decide to not call them then what would they earn. ठीक है, अगर मान लीजिए कि जो डोमिनेंट यहाँ पर कास्ट है, जो उच्च जाति के लोग आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, अगर मान लीजिए कि उन्होंने मना कर दिया कि भाई जो रतनाम की कम्युनिटी वाले लोग हैं इनको यहाँ पर क्या करना है कि काम के लिए मत बुलाना, तो फिर यहाँ पर क्या होगा कि उनको खाने के लिए चीज़ें जो है वो कहाँ से मिलेंगी, किस तरीके से मिलेंगी, है ना, ये भी देखने को मिलेगा। वो किस तरीके से यहाँ पर सर्वाइव करेंगे, है ना, उनका जीवन जो है वो खतरे में पड़ जाएगा। They also declare that wrath of the local deity would strike them if they refuse to give in. ठीक है, और ये भी बोल दिया गया कि मतलब यहाँ पर ये बोल दिया गया था कि यहाँ पर क्या होगा कि जो लोकल डीएटी है, ठीक है, उनका जो श्राप पड़ेगा वो भी यहाँ पर क्या करेगा कि आपको जो है पूरी तरीके से बर्बाद कर देगा। Ratnam argued that given that not a single Dalit had ever entered to temple, how could the deity be angry with them, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि उन्होंने जब ये बोला कि भाई जो ये लोकल डीएटी हैं, भगवान हैं, ये यहाँ पर क्या करेंगे कि ये आपके ऊपर जो है वो श्राप यहाँ पर देंगे, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन निकल कर आया। तो जब रत्नाम है उसने ये बोल दिया कि कभी जो है जब दलित कम्युनिटी का कोई भी इंसान जो है वो जब मंदिर में गए ही नहीं है तो भगवान फिर यहाँ पर उससे नाराज क्यों होंगे, उसको श्राप यहाँ पर क्यों देंगे, है ना। इस तरीके की जो है वो लॉजिकल बात जो है वो रत्नाम ने यहाँ पर करी। एक तो ये पॉइंट देखने को मिला।
The powerful caste decide to teach Ratnam lesson. और ये सब चिन सुन के, क्योंकि वो मुंह भी चला रहा था <laughs> समझ रहे हो आप, रतनाम जो है वो जो उच्च जाति के लोग थे उनके साथ यहाँ पर क्या है कि बातें भी कर रहा था, तो उसने बोला कि हम रतनाम को जो है मजा चखाएंगे, एक लेसन यहाँ पर सिखाएंगे। His community was ordered to ostracize him and his family and everyone was told that no one should speak or do any work for them or with them. मतलब यहाँ पर क्या है कि ऑस्ट्रेसाइज का मतलब यहाँ पर क्या होता है कि एकदम इसको यहाँ पर क्या कर दो, अलग कर दो, है ना, अलग कर दो। मतलब का क्या हुआ कि भाई ना तो आपको इनके परिवार के साथ इसके साथ किसी तरीके का कोई रिश्ता रखना है, ना तो कोई बातचीत करनी है, बिल्कुल क्या कर दो, इसको अलग कर दो। जैसे वो नहीं होता है कि इसको टोटली एक्सक्लूड यहाँ पर कर दो, कुछ इससे बात करने की जरूरत नहीं है, और अगर आप लोग बात करेंगे तो फिर इसका परिणाम जो है वो अच्छा यहाँ पर नहीं होगा। फिर क्या हुआ कि एक रात कुछ लोग जो थे वो यहाँ पर क्या हुआ कि some man entered their part of the village and set his hut on fire. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि कुछ लोग जो है वो रतनाम के, जहां रतनाम रहता था विलेज के उस पार्ट में यहाँ पर घुसे और उसने क्या कर दिया कि उसने जो रतनाम का यहाँ पर झोपड़ी थी ना उसमें यहाँ पर आग लगा दी। He manage to escape with his mother, लेकिन उसने यहाँ पर क्या किया कि कोशिश करी और वो यहाँ पर भागने में सफल हो पाया, मतलब कि अपनी माता जी के साथ जो है वो रतनाम जो है वो यहाँ से भाग गया। ठीक है, तो भागने वाली जो चीज़ है वो आपको यहाँ पर देखने को मिली। तो ये चीज़ जो है आपको I hope यहाँ पर थोड़ी सी जो स्टोरी है वो यहाँ पर समझ में आई होगी, और मैंने यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें डिस्कस करी हैं, है ना। एक ये लेसन मैं आपको सिखा रहा हूँ कि भाई उस टाइम पीरियड पर उस विलेज में किस तरीके की सिचुएशन जो है वो दलित कम्युनिटी के द्वारा फेस करने को हो रही थी, वो पॉइंट हमने यहाँ पर डिस्कस किया है। जब एक बार ये लोग यहाँ पर गांव से भाग गए तो अब भागने के बाद कहाँ पर जाएंगे, क्योंकि वो अपनी जान बचाकर जो है वो अपनी मदर के साथ जो है वो रतनाम यहाँ पर भागा है, तो वो जाएगा कहाँ पर, वो जाएगा पुलिस के पास। ठीक है, तो रतनाम जो है वो कहाँ पर पहुंचा, वो लोकल पुलिस के पास गया, मतलब कि वहाँ पर जो भी पुलिस स्टेशन था, ठीक है, वहाँ पर गया और उसने यहाँ पर क्या किया कि भाई उसको एक केस यहाँ पर फाइल करना था। ठीक है, केस फाइल करना किस पर्टिकुलर एक्ट के तहत, तो याद रखिएगा schedule caste and the schedule tribes prevention of atrocities. Atrocities का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जो भी उनके साथ यहाँ पर क्या किए जा रहे थे, उनके ऊपर जुल्म किए जा रहे थे, है ना, उनको परेशान किया जा रहा था। जो यहाँ पर मेजोरिटी आपको कम्युनिटी देखने को मिल रही थी वो उन लोगों को दबाने की कोशिश कर रही थी, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर हो रहा था। तो इन्हीं सब एट्रोसिटीज़ को प्रिवेंट करने के लिए एक यहाँ पर एक्ट आपको देखने को मिलेगा जिसको बोलते हैं schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities act 1989। तो ये ईयर याद रखिएगा, एमसीक्यू वगैरह में डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो 1989 का ये एक्ट है, मतलब कि इसको आप एक दूसरे जो है नाम से भी जानते हैं जिसको हम यहाँ पर एस सी एस टी एक्ट यहाँ पर कहते हैं, और ये 1989 का है। और इसमें यहाँ पर क्या होगा कि इस एक्ट के तहत ये प्रोविजन दिए गए हैं कि जो भी एट्रोसिटीज़ एससी और एसटी कम्युनिटी के साथ यहाँ पर होती है, जो भी उनके साथ जुल्म यहाँ पर किए जाते हैं, उन सब चीज़ों को प्रिवेंट करना है। तो रतनाम क्या हुआ, अपनी मदर के साथ जो है वो पुलिस स्टेशन गया कि मैं S C S T act 1989 के तहत जो है वो इनके खिलाफ जो उनकी यहाँ पर मेजॉरिटी कम्युनिटी थी जो उनके विलेज में यहाँ पर रह रही थी उनके अगेंस्ट यहाँ पर केस में यहाँ पर फाइल कराऊंगा।
बाकी जो दलित फैमिलीज आपको देखने को मिल रही थी वो अभी तक इनके सपोर्ट में यहाँ पर नहीं आई, है ना। उसका कारण यहाँ पर क्या था कि वो लोग डरे हुए थे कि जिस तरीके से, है ना, अगर वो लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि जो रतनाम है उसका अगर सपोर्ट करेंगे तो रतनाम की फैमिली को जो यहाँ पर फेस करना पड़ रहा है उसी तरीके की सिचुएशन जो है वो उन्हें भी फेस करनी पड़ेगी, और इसी वजह से वो डर के मारे कभी भी रतनाम का सपोर्ट करने के लिए नहीं आए। The case was picked up by the local media that led to many journalist visiting the village. अब यहाँ पर क्या हुआ कि जब इस तरीके के कोई केस वगैरह यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं तो जो मीडिया प्रोफेशनल वगैरह होते हैं उनको भी यहाँ पर क्या होता है कि इस तरीके के केसेस की इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो वो लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि उनको पता चलेगा कि भाई इस पर्टिकुलर विलेज में, है ना, जो है ये इस तरीके का केस यहाँ पर निकल कर आ रहा है, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा कि इस पर्टिकुलर विलेज में यहाँ पर विजिट करना पड़ेगा। तो जो भी यहाँ पर मीडिया वाले थे, जर्नलिस्ट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, तो वो लोग यहाँ पर क्या करना स्टार्ट कर दिया, उन्होंने विलेज में जो विजिट है वो करना स्टार्ट कर दिया। Ratnam was written about as a symbol of Dalit action, मतलब आप ये कह सकते हैं कि रतनाम को एक यहाँ पर क्या है कि ऐसा बताया गया कि भाई दलित जो कम्युनिटी है उसके साथ जो भी एट्रोसिटीज़ यहाँ पर हो रही थी उनको उजागर करने वाला जो इंसान है वो यहाँ पर कौन है, वो रतनाम है। मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि दलित के खिलाफ जो भी गलत चीज़ें यहाँ पर होती थी मेजॉरिटी कम्युनिटी के साथ, उसको उजागर करने का काम किसने किया, रतनाम ने किया। तो रतनाम आप ये कह सकते हैं कि दलित कम्युनिटी के लिए एक हीरो यहाँ पर बन, बन गया था, मतलब मीडिया के द्वारा, जर्नलिस्ट के द्वारा, क्योंकि उनके द्वारा जो भी गलत चीज़ें एस सी एस टी के द्वारा यहाँ पर की जा रही थी उनको यहाँ पर क्या किया गया, उसने बाहर निकाला। The ritual was called off but his family was forced to move out as they continue to be ostracized by the powerful caste in the village. ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि जो ये पाँच दिन का पूरा का पूरा कार्यक्रम चल रहा था, ये पाँच दिन का कार्यक्रम जो है वो यहाँ पर बंद कर दिया गया और इसकी फैमिली को जो है वो यहाँ पर क्या बोला गया कि भाई आप लोग यहाँ पर बाहर ही रखिए, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि ऑस्ट्रसाइज मतलब ये बोल सकते हैं कि आप उनसे कोई बातचीत नहीं कर रहे हो, उनको आपने बिल्कुल अलग कर दिया, इस तरीके की सिचुएशन है। By the powerful caste in the village, मतलब कि जो भी पावरफुल कास्ट यहाँ पर देखने को मिल रही थी तो उन्होंने यहाँ पर क्या किया कि इनको बाहर निकाल दिया। ठीक है, तो इस तरीके से जो रतनाम है उसकी फैमिली के साथ अलग अलग तरीके के जो एक्शंस हैं वो यहाँ पर क्या हो रहे थे वो मैंने आपको बता दिया। लेकिन अब हमें यहाँ पर क्या पढ़ना है, अभी जो सबसे मेन चीज़ है वो ये है कि जो schedule caste and the schedule tribe prevention of atrocities यहाँ पर एक्ट है 1989, ये है क्या, इस पर्टिकुलर एक्ट में ऐसी क्या चीज़ें दी गई हैं जिसके तहत यहाँ पर रतनाम ने एक पर्टिकुलर केस जो है वो यहाँ पर फाइल किया। तो अगर हम देखेंगे तो Ratnam sought the support of law filing his complaint under the above act to protest against the domination and violence of the powerful caste in his village. मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर पावरफुल कास्ट थी, जो भी अपर कास्ट वाले लोग यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे थे, वो लोग क्या करते थे कि जो भी उस पर्टिकुलर विलेज में दलित कम्युनिटी यहाँ पर रहती थी उसको डोमिनेट करते थे, है ना, उनके साथ वॉयलेंस यहाँ पर करते थे। तो यहाँ पर क्या हुआ कि रतनाम ने जो है वो यहाँ पर किसका सपोर्ट लिया, कानून का सपोर्ट लिया कि भाई हमारे साथ जो ये अलग अलग तरीके के एक्शंस यहाँ पर हो रहे हैं, इन चीज़ों को आप यहाँ पर क्या करिए, इसको समाप्त करिए, क्योंकि आपने इस तरीके का कानून जो है वो यहाँ पर बनाया हुआ है, है ना, जिससे दलित कम्युनिटी जो है उसको यहाँ पर आप सपोर्ट प्रोवाइड करोगे। तो मैं इसी एक्ट के तहत जो है वो यहाँ पर ये चाहता हूँ कि मुझे यहाँ पर जो भी गलत चीज़ें मेरे साथ यहाँ पर हुई हैं उसके खिलाफ मुझे आप यहाँ पर जस्टिस प्रोवाइड करिए, ठीक है। इस तरीके की डिमांड इस एक्ट के तहत जो है वो केस फाइल करके रतनाम यहाँ पर चाहता था। This act was framed in 1989, already मैं आपको बता चुका हूँ। In response to the demands made by the Dalit and other that the government must take seriously the ill treatment and humiliation Dalit and tribal group face in everyday sense, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर दलित कम्युनिटी हो गई है ना, या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो भी आपका ट्राइबल ग्रुप है उनके साथ जो भी इल ट्रीटमेंट यहाँ पर होता था, जो भी ह्यूमिलेशन यहाँ पर किया जाता था, जो भी उनके अगेंस्ट यहाँ पर वायलेंस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे अगर अनटचेबिलिटी भी अगर हम देखेंगे तो वो तो यहाँ पर एक पनिशेबल ऑफेंस यहाँ पर हो गया है, तो अगर उस तरीके की एक्टिविटी भी किसी विलेज में यहाँ पर हो रही है तो उसको भी यहाँ पर समाप्त करना है। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि 1989 में जो है वो सरकार ने इसको फ्रेम किया था कि भाई अगर एससी और एसटी कम्युनिटी के साथ इस तरीके की कोई चीज़ें यहाँ पर होंगी तो एससी एसटी एक्ट के तहत हम क्या करेंगे, इन चीज़ों को प्रिवेंट करने की कोशिश यहाँ पर की जाएगी। While such treatment has persisted for a long time, it had acquired a violent character in the late 1970s and 80s। मतलब आप ये कह सकते हैं कि पहले से ही जो है इस तरीके के जो ट्रीटमेंट वगैरह होते थे वो आपको परसिस्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगे, है ना। मतलब कि पहले से ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो सोसाइटी में यहाँ पर हो रही थी, लेकिन 1970s और 80s में अगर आप देखोगे तो एस सी एस टी एक्ट के अगेंस्ट इस तरीके की जो चीज़ें हैं उसने काफ़ी बड़ा रूप ले लिया, है ना। मतलब काफ़ी ज़्यादा वायलेंट कैरेक्टर जो है वो 1970s से 80s के बीच में आपको देखने को मिले। मतलब जो भी ये वायलेंस यहाँ पर होता है, जो भी डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर किया जा रहा है, जो भी ये अपर यहाँ पर कास्ट की मेजोरिटी आपको देखने को मिलेगी, है ना, वो जो S C S T community है उसको किस तरीके से यहाँ पर दबाते थे, तो आप ये देख सकते हैं कि सेवेंटीज़ और एटीज़ में जो है ये काफ़ी ज़्यादा वायलेंट रूप में आपको देखने को मिली। इस पीरियड में क्या हुआ कि in parts of southern India, ठीक है, सदर्न इंडिया मतलब जो हमारे साउथ के स्टेट हैं, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश वगैरह, a number of assertive Dalit group came into being and asserted their rights. They refused to perform their so-called caste duties, insisted on being treated equally. Like Ratnam family, they refused to follow practices located in the humiliation and exploitation of Dalit. ठीक है, तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो सदर्न इंडिया था वहां पर कई सारे जो दलित ग्रुप्स हैं वो यहाँ पर बाहर निकले और उन्होंने यहाँ पर क्या कर दिया, उन्होंने बोला कि भाई हमारे जो अधिकार हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन में हमको यहाँ पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करी गई है, वो चीज़ें हमको यहाँ पर मिलनी चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने ये कह दिया कि कई सारी ड्यूटीज़ ऐसी होती हैं जो किसी पर्टिकुलर एक कास्ट के द्वारा ही आपको देखने को मिलेंगी, है ना। मतलब हमारे पुराने के पुराने जो यहाँ पर वर्ण सिस्टम यहाँ पर चला आ रहा था, उसके बाद यहाँ पर क्या होता था कि भाई आप एक तरीके का काम करते थे, उसके बेसिस पे क्या है कि आप उस पर्टिकुलर वर्ण में जो है वो रहते हुए दिखाई देते थे।
तो आज के टाइम पीरियड पर भी कई सारी ड्यूटीज़ ऐसी हैं जो यहाँ पर क्या हो गया है कि भाई वो कास्ट बेस्ड आपको देखने को मिलेंगी, है ना। जैसे पूजा कराने का काम जो है वो ब्राह्मण का है, ठीक है। तो अलग अलग तरीके के जो भी यहाँ पर काम होते हैं वो किसके बेस पर होते हैं, वो कास्ट बेस होते हैं। तो जो एससी कम्युनिटी के यहाँ पर ड्यूटीज़ थी, है ना, उन्होंने मना कर दिया कि हम ये ड्यूटीज़ यहाँ पर नहीं करेंगे और हमको यहाँ पर क्या करें भाई, इक्वली यहाँ पर ट्रीट करें, हमारे साथ किसी भी तरीके का जो डिस्क्रिमिनेशन है वो नहीं होना चाहिए, जो वायलेंस है वो यहाँ पर नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पर क्या है कि रत्नाम की जो फैमिली थी उस, या रत्नाम आप ये कह सकते हैं, उसने मना कर दिया था कि भाई जो भी ये पैर साफ करके उसके जो वाटर वगैरह होता है उससे नहाने वाली प्रैक्टिसेस थी उसको यहाँ पर उसने मना कर दिया। तो इसी तरीके की चीज़ें जो है वो सदर्न इंडिया में भी हो रही थी और उन्होंने भी यहाँ पर ये कह दिया कि जो भी ह्यूमिलेशन यहाँ पर होता है, जो भी एक्सप्लॉयटेशन यहाँ पर दलित्स का किया जा रहा है, ये सब चीज़ें हम यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करेंगे और ये चीज़ें जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर समाप्त होनी चाहिए। तो सदर्न इंडिया में इस तरीके के जो दलित ग्रुप्स थे वो यहाँ पर निकल कर आए और उन्होंने अपने राइट्स को यहाँ पर क्लेम करना यहाँ पर स्टार्ट किया। This resulted in the more powerful caste unleashing violence against them. और इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि जब इन लोगों ने यहाँ पर आवाज़ उठाई तो फिर यहाँ पर क्या हुआ कि इनके साथ जो डिस्क्रिमिनेशन होता था, जो वायलेंस यहाँ पर होता था, वो आप देख सकते हैं कि उनका नंबर जो है वो लगातार यहाँ पर बढ़ने लग गया है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि अगर ये जवाब मतलब आवाज़ नहीं उठाते तो शायद यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन क्योंकि इन्होंने यहाँ पर क्या करना स्टार्ट कर दिया, अब आवाज़ उठाना यहाँ पर स्टार्ट कर दिया, तो इनके अगेंस्ट जो वायलेंस यहाँ पर थे वो और भी ज़्यादा आपको यहाँ पर बढ़ते हुए दिखाई दिए, है ना, कि मतलब ये लोग आवाज़ कैसे उठा सकते हैं, ठीक है। तो ये जो एक माइंडसेट यहाँ पर लोगों का बनने लग गया था, इसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि जो वायलेंस यहाँ पर है वो आपको ज़्यादा देखने को मिला। In order to indicate to the government that untouchability was still being practiced and in the most, ठीक है, hideous manner, Dalit group demanded new laws that would list the various sort of violence against the Dalit and prescribe stringent punishment for those who indulge in them. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जो आर्टिकल नंबर 17 आपको देखने को मिलेगा, है ना, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 17 जो है वो यहाँ पर किसके बारे में बात करता है कि भाई जो अनटचेबिलिटी है, जो छुआछूत आपको देखने को मिलेगा, है ना, वो चीज़ें आपको यहाँ पर पूरी तरीके से एबॉलिश करनी है, मतलब उसकी कोई प्रैक्टिस यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। तो अब यहाँ पर क्या है, आप ये कह सकते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये समझना है कि अनटचेबिलिटी को कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर क्या कर दिया गया है, एबॉलिश तो कर दिया गया है, लेकिन आज के टाइम पीरियड पर भी जो है वो कई सारे जगह पर अगर आप देखेंगे, गांव वगैरह में देखेंगे, तो वो सारी चीज़ें जो प्रैक्टिसेस हैं वो आपको छुप कर जो है वो होती हुई दिखाई देती हैं। मतलब हर चीज़ को जो है वो आप यहाँ पर नज़र बनाकर नहीं रख सकते हो, लेकिन कई जगह पर ऐसी कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही थी कि अनटचेबिलिटी फॉलो होती थी। और इसीलिए यहाँ पर जो दलित ग्रुप हैं उन्होंने यहाँ पर क्या किया कि भाई उन्होंने सोचा कि हमारे लिए जो है एक नया लॉ यहाँ पर बनना चाहिए, जिसमें क्या होगा कि सभी तरीके की जो वायलेंस है, है ना, मतलब कि जो भी अलग अलग तरीके के वायलेंस यहाँ पर दलित के साथ यहाँ पर हो सकते हैं, उनको आप यहाँ पर प्रिस्क्राइब करो, है ना, उनको लिस्ट करो कि भाई ये सब चीज़ें आपको नहीं करनी है। और अगर फिर भी वो यहाँ पर इस तरीके का कोई काम करता है तो यहाँ पर क्या होगा कि जो भी पर्सन इस पर्टिकुलर एक्टिविटी में इंडल्ज होगा उसको यहाँ पर कड़ी से कड़ी जो सजा है वो यहाँ पर दी जाएगी, ठीक है। मतलब कि स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट जो है वो आपको देखने को मिलेगी। इस तरीके की डिमांड उनके द्वारा होने लग गई कि इस तरीके का कानून जो है वो यहाँ पर बनना चाहिए। Likewise throughout the nineteen seventies and eighties Adivasi people successfully organise themselves and demanded equal right and for their land and resources to be return to them, है ना। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो जो यहाँ पर ट्राइबल लोग थे, जो मैंने आपको ऑलरेडी हिस्ट्री वगैरह में भी काफ़ी पढ़ाया हुआ है कि जो आदिवासी लोग थे उनको उनके फॉरेस्ट वगैरह से बाहर कर दिया गया, जो फॉरेस्ट वगैरह का एक्सेस यहाँ पर होता था उसको यहाँ पर मिनिमम से मिनिमम यहाँ पर कर दिया गया। तो उन्होंने भी यहाँ पर क्या बोलने लग गए कि भाई इक्वल राइट्स यहाँ पर होने चाहिए, हमारे साथ भी किसी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन जो है वो यहाँ पर नहीं होना चाहिए। और उन्होंने ये भी बोला कि भाई जो भी हमारा लैंड है, ठीक है, जो भी हमारे रिसोर्सेज है जिनका हम पहले से यहाँ पर यूज़ करते हुए आ रहे थे, उन चीज़ों को हमें क्या करना है कि वापस करना है। तो वो चीज़ें यहाँ पर वापस कर दीजिए। तो एससी कम्युनिटी के द्वारा और एसटी कम्युनिटी के द्वारा, ठीक है, दोनों के द्वारा अगर आप देखोगे तो उन्होंने क्या किया कि अलग अलग कानून के माध्यम से जो भी चीज़ें इनको यहाँ पर प्रोवाइड की गई थी पहले से, उन चीज़ों की डिमांड करने लग गए कि भाई ये सब चीज़ें रिस्टोर होनी चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या है कि हमारे साथ किसी भी तरीके का जो डिस्क्रिमिनेशन है, है ना, वो यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो ये बड़े स्केल में आप कह सकते हैं कि चीज़ें निकलकर सामने आई। They too had to face the anger of powerful social groups and were subjected to great deal of violence, ठीक है। तो जैसे एससी कम्युनिटी के साथ यहाँ पर वायलेंस हो रहा था, उसी तरीके से आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर एसटी ग्रुप है, ठीक है, उनके सामने भी अलग अलग तरीके के जो पावरफुल लोग यहाँ पर थे, है ना, वो आपको आते हुए दिखाई दिए। और ये पावरफुल लोग जो है वो इनके साथ यहाँ पर वायलेंस वाली एक्टिविटीज़ करने लग गए। जैसे पहले के चैप्टर्स में हमने पढ़ा था कि भाई जैसे तो किसी के पास यहाँ पर लैंड है, फॉरेस्ट लैंड, तो अगर आपने वो आसानी से साइन करके सामने वाले को दे दी तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। लेकिन अगर आप वो लैंड उनको प्रोवाइड नहीं कर रहे थे तो वो यहाँ पर क्या करते थे कि मारते थे, अलग अलग तरीके के जो इलीगल मीन्स होते थे उनका प्रयोग करके आपके लैंड को एक्वायर करने की कोशिश की जाती थी। तो पावरफुल लोगों के पास पावर होती है, इसलिए ये इस तरीके की जो एक्टिविटीज़ है वो यहाँ पर कर सकते हैं। This is why this act contains a very long list of crimes, some of which are too horrible even to contemplate. मतलब आप ये कह सकते हैं कि इसीलिए जो यहाँ पर ये एस सी एस टी एक्ट हैं, इसमें जो भी यहाँ पर अलग अलग तरीके के क्राइम्स हैं, ठीक है, जो कि एस सी और एस टी कम्युनिटी के द्वारा यहाँ पर कमिट कमिट किए जा सकते हैं, उनकी पूरी की पूरी एक लिस्ट जो है वो यहाँ पर बता दी गई। और कई क्राइम तो ऐसे होते हैं जिनको यहाँ पर क्या करना है कि उसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते हैं कि ऐसा भी किसी इंसान के साथ यहाँ पर किया जा सकता है। The act does not only describe terrible crimes but also lets, ठीक है, people know what dreadful deeds human beings are capable of. मतलब आप ये कह सकते हैं कि इसमें क्या है कि केवल डिस्क्राइब नहीं किया गया, लेकिन इसमें आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर ड्रेडफुल यहाँ पर डिसीज होती हैं, डीड्स होते हैं ह्यूमन बींग्स के द्वारा, ठीक है, मतलब वो क्या क्या चीज़ें एक सामने वाले इंसान के साथ यहाँ पर कर सकते हैं उसको भी यहाँ पर बताया गया है। मतलब इसमें क्या है कि वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई हैं जो एक आम इंसान जो है, एक अपने से छोटे जो कम्युनिटी वाले लोग हैं, उनकी कास्ट वाले, लोअर कास्ट वाले लोग हैं, उनके साथ वो मैक्सिमम यहाँ पर क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं, उन सब चीज़ों की एक लिस्ट यहाँ पर तैयार करी गई है।
In this sense law such as these seeks to both punish as well as influence the way we think and act. मतलब आप ये कह सकते हैं कि इसमें जो भी चीज़ें मेंशन करी गई हैं, अगर आप उसमें यहाँ पर इंडल्ज पाए जाते हो तो आपको सज़ा दी जाएगी। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या है कि हमको ये भी बताया जाता है कि भाई देखो इस तरीके की चीज़ें इनके द्वारा यहाँ पर की जाती हैं, तो इनके बारे में आपको जानकारी भी होनी चाहिए और आप ऐसी सिचुएशन में यहाँ पर कैसे एक्ट करोगे, कैसे रिएक्ट करोगे, ये चीज़ें भी आपको यहाँ पर डिसाइड करनी है। अब उसके बाद the act distinguishes several levels of crime, है ना, मतलब कि S C S T act में अगर आप देखोगे तो अलग-अलग लेवल के जो क्राइम्स हैं वो यहाँ पर क्या किए गए हैं, बताए गए हैं, मतलब उनको डिस्टिंग्विश जो है वो यहाँ पर किया गया है। जैसे पहली बात करेंगे, it list modes of humiliation that are both physically horrific and morally, जो भी यहाँ पर रिप्रेहेंसिबल आपको देखने को मिलेंगे, and seeks to punish those who, ठीक है, मतलब इसमें क्या है कि इसमें आप ये कह सकते हैं कि इसमें अलग-अलग तरीके की जो लिस्ट है वो यहाँ पर बताई गई है, ठीक है, जो कि यहाँ पर क्या है कि फिजिकली हॉरिफिक यहाँ पर हो सकती हैं और साथ ही साथ क्या है कि मोरली जो है वो भी यहाँ पर क्या है कि बिल्कुल सही नहीं होगी। और अगर मान लीजिए कि आप पहले तो इनको डिफाइन किया गया है कि वो चीज़ें यहाँ पर क्या-क्या हो सकती हैं, और अगर मान लीजिए कि कोई इंसान इसके अंदर जो है वो इंडल्ज आपको देखने को मिलेगा तो उसको अलग-अलग तरीके की जो पनिशमेंट है वो यहाँ पर दी जाती है। जैसे इसमें क्या-क्या बताया गया कि force a member of S C और S T to drink और ईट एनी इनएडिबल और ऑबेंशियस जो भी सब्सटेंसेस है, मतलब कि अगर आप यहाँ पर कोई भी S C S T community है उसके किसी मेंबर को आप ये कह रहे हो कि भाई ये चीज़ तुम खाओ, है ना, जो चीज़ यहाँ पर क्या है कि खाई नहीं जा सकती है, है ना, जिसको यहाँ पर खाने के लिए बिल्कुल कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा, अगर आप उनको ज़बरदस्ती खिलाने की कोशिश करोगे तो वो भी एक क्राइम यहाँ पर बताया गया है। दूसरी बात, forcibly removes cloth from the person of a member of a scheduled caste और अ शेड्यूल्ड ट्राइब और अ, ठीक है, पैराडिस हिम और हर नेक्ड और with the painted face और बॉडी और commit any similar act which is derogatory to human dignity, मतलब कि उनके कपड़े उतार दिए गए, है ना, जो कलर वगैरह है वो यहाँ पर पोत दिया गया, फिर उनको कई जगह पर तो क्या है कि पूरे गांव वगैरह में भी यहाँ पर घुमाते थे। तो इससे क्या है कि ह्यूमन डिग्निटी जो है उसके लिए डेरोगेटरी है, है ना, मतलब अगर हमारे साथ कोई इस तरीके की एक्टिविटी करेगा तो हम सोच सकते हैं कि कितनी बुरी सिचुएशन जो है वो हमको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो इस तरीके की चीज़ें जो है वो आप यहाँ पर कर नहीं सकते हो, ठीक है, इनको यहाँ पर डिफाइन किया गया है और इसके लिए जो पनिशमेंट है वो भी यहाँ पर दी गई है। Secondly, it list action that dispossesses, ठीक है, Dalit and Adivasis of their meagre resources और which force them into the performing slave labour, ठीक है। तो मतलब आप ये कह सकते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि इसमें एक्शंस आपको देखने को मिलेंगे जो यहाँ पर क्या करते हैं कि डिस्पोजेसेस करते हैं दलित और आदिवासी for their meagre resources और which force them into performing slave labour, क्योंकि उनके पास ज़्यादा रिसोर्सेज वगैरह यहाँ पर अवेलेबल नहीं है और इसलिए यहाँ पर क्या होता है कि गुलाम बनकर वो किसी के रह जाते हुए आपको दिखाई देते हैं। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ये जो पूरा का पूरा एक्ट यहाँ पर है वो क्या करेगा, वो किसी को भी यहाँ पर पनिश करेगा, है ना, मतलब जो भी यहाँ पर गलत तरीके की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होगा उसकी पनिशमेंट आपको देखने को मिलेगी।
Wrongfully occupy और कल्टीवेट, है ना, cultivate any land owned by or allotted to a member of a scheduled caste or scheduled tribe or gets the land allotted to him transferred, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि अगर कोई भी एससी और एसटी कम्युनिटी का मेंबर है जिसको यहाँ पर अलग-अलग तरीके के जो लैंड वगैरह है वो यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं, है ना, अगर आप उसको फोर्सफुली या जबरदस्ती करके उसको ट्रांसफर करवाते हो, उसको कल्टीवेट करते हो, मतलब उनका बेनिफिट मिलना चाहिए ना, वो उनका लैंड है, उनको यहाँ पर अलॉट किया गया है, अगर आप उसका यहाँ पर प्रयोग करोगे तो फिर क्या होगा, गलत तरीके से, तो आपको पनिशमेंट यहाँ पर मिलेगी। At another level the act recognizes that crimes against Dalit and tribal women are specific kind and therefore seeks to, ठीक है, penalise anyone who, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर दलित लोग आपको देखने को मिलेंगे और जो भी यहाँ पर आपको ट्राइबल और स्पेशली जो महिलाएं हैं इनके अगेंस्ट अगर आप किसी भी तरीके के कोई एक्टिविटी करते हैं जो कि यहाँ पर क्या है एक्सेप्टेबल नहीं है, तो भी यहाँ पर क्या होगा, पीनलाइज, मतलब आपको जो है वो सजा यहाँ पर दी जाएगी। असॉल्ट और use force of any women belonging to a scheduled caste और scheduled tribe with an intent to dishonour her, मतलब अगर आप किसी भी तरीके से उनको यहाँ पर क्या करोगे, डिसऑनर करने की कोशिश करोगे, है ना, उनका अपमान करने की कोशिश करोगे, और इसके लिए अगर आप कोई भी असॉल्ट वगैरह यहाँ पर करते हो तो आपको यहाँ पर क्या होगा, S C S T act के तहत जो है वो पनिशमेंट यहाँ पर दी जाएगी, है ना। तो मतलब महिलाओं की सुरक्षा के लिए भी यहाँ पर S C S T act में जो प्रोविजंस हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि हमने S C S T act में ये देखा कि अलग-अलग तरीके के प्रोविजन जो है वो बताए गए हैं, है ना। कौन से प्रोविजन है कि जो एस सी और एस टी कम्युनिटी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, उसमें यहाँ पर क्या है कि उसमें कुछ चीजें ऐसी हैं, है ना, जो आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि ये क्राइम होगा भाई, है ना। अगर आप उस कम्युनिटी के लोगों के साथ इस तरीके की एक्टिविटीज यहाँ पर करोगे तो उसको हम क्राइम यहाँ पर मानेंगे। और क्राइम को डिफाइन करने के बाद ताकि लोगों को पता चले कि इंसान जो है वो किस किस तरीके की ड्रेडफुल यहाँ पर जो एक्टिविटीज है वो यहाँ पर कर सकता है, लोगों को अवेयर करना, और साथ ही साथ यहाँ पर क्या करना कि जो लोग इस तरीके की एक्टिविटीज में आपको इंडल्ज देखने को मिलेंगे, है ना, उनको यहाँ पर क्या करना, पनिशमेंट देना। तो उसी तरीके की एक्टिविटी अगर आप देखोगे तो क्या होगा, डिसऑनर करने वाली जो एक्टिविटी थी वो यहाँ पर किसके साथ हुई थी, वो जो मैंने आपको स्टोरी यहाँ पर सुनाई ना, वहां पर भी इसी तरीके की एक्टिविटी थी कि भाई जो हायर कास्ट वाले लोग हैं पहले उनका पैर यहाँ पर धो, उस पानी से नहाओ, तो ये चीज़ें तो बिल्कुल गलत है, किसी के भी सम्मान के लिए जो है वो हानिकारक है। और इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ कि वो गया था पुलिस के पास और उसने बोला था कि भाई S C S T act 1989 के तहत मैं इनके खिलाफ जो केस है वो यहाँ पर लगाऊंगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा यहाँ पर protecting the rights of Dalit and Adivasis के तहत ये सारी चीजें जो हैं वो आपके बुक में यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है। अभी आप केवल जो चैप्टर है उसको अच्छी तरीके से यहाँ पर समझ लो, जब मैं इसके क्वेश्चंस आपको कराऊंगा तब आपको चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी, है ना, कि किस क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से करना है वो सब चीजें आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक है। चलिए अब अगली हेडिंग हम यहाँ पर पढ़ेंगे Adivasi demands and the 1989 act, है ना। आदिवासी लोगों की क्या डिमांड थी और जो 1989 का एक्ट यहाँ पर है इसमें क्या-क्या प्रोविजन है जो कि यहाँ पर दिए गए हैं। पहली बात, 1989 Act is important for another reason. Adivasi activists referred to it to the defend their right to occupy land that was traditionally theirs. मतलब आप ये कह सकते हैं कि इनको यहाँ पर क्या होते थे कि जो भी यहाँ पर आदिवासी जो एक्टिविस्ट होते हैं, एक्टिविस्ट मतलब जो आदिवासी लोगों के वेलफेयर के लिए यहाँ पर काम करेंगे, वो यहाँ पर बोलते थे कि defend their right to occupy land that was traditionally there. मतलब कई बार आपने देखा कि जो उनके फॉरेस्ट वगैरह वाले लैंड होते थे उनको जबरदस्ती यहाँ पर छीन लिया जाता था, या आप ये कह सकते हैं कि फॉरेस्ट वगैरह से बाहर निकाल दिया जाता था। तो S C S T act में ये चीज़ें मैंने अभी आपको बताई कि जो उनको बिलोंग करती है लैंड उसको आप यहाँ पर क्या कर सकते हो कि ऑक्यूपाई जो है वो नहीं कर सकते हो, ये क्लियरली वहाँ पर मेंशन किया गया है। तो वही बताया जा रहा है कि इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत जो उनका राइट है, अधिकार है कि भाई जो ट्रेडिशनली उनको लैंड बिलोंग करती है उस चीज़ को वो यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि एक्सेस जो है वो यहाँ पर कर सकते हैं और कोई उनसे वो लैंड यहाँ पर छीन नहीं सकता है। Activists have asked that those who have forcibly encroached upon the tribal land should be punished under this law. मतलब कि जिन्होंने क्या किया है कि जो जनजातीय लोगों को यहाँ पर लैंड बिलोंग करती है, जमीन बिलोंग करती है, जिसका इंक्रोचमेंट कुछ लोगों ने यहाँ पर जबरदस्ती कर लिया है, है ना, तो उनको यहाँ पर क्या करना चाहिए कि S C S T act के तहत जो है वो यहाँ पर उनको पनिशमेंट जो है वो मिलनी चाहिए, है ना। ये बात भी यहाँ पर जो है एक्टिविस्ट, जो ट्राइबल एक्टिविस्ट आपको देखने को मिलेंगे, उनके द्वारा ये चीजें यहाँ पर बताई गई हैं। They have also pointed to the fact that this act merely confirm what has already been promised to the tribal people in the constitution, that land belonging to the tribal people cannot be sold to or bought by any non-tribal people. ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये जो पर्टिकुलर ये एक्ट है वो यहाँ पर क्या करता है कि वो चीजें जो है वो कंफर्म कौन सी होती हैं जो हमारे ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन करी गई हैं, है ना। कि जैसे मान लीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि जो भी लैंड यहाँ पर ट्राइबल लोगों को बिलोंग करती है वो यहाँ पर क्या है कि किसी को बेची नहीं जा सकती या किसी से खरीदी नहीं जा सकती कोई नॉन ट्राइबल पीपल, है ना। मतलब कि ट्राइबल लोगों की जो ज़मीन होगी वो नॉन ट्राइबल जो कम्युनिटी है उसको यहाँ पर बेची या खरीदी नहीं जा सकती है। ठीक है, एक तो ये बात बताई गई है। In cases where this has happened the constitution guarantee the right of tribal people to repossess their land. तो उसमें क्या है कि अगर कहीं पर मान लीजिए कि इस तरीके की कोई एक्टिविटी होती है तो कॉन्स्टिट्यूशन जो यहाँ पर जनजातीय लोग हैं, ट्राइबल लोग हैं, उनको ये अधिकार देता है कि आप क्या कर सकते हैं कि अपना जो लैंड है उसको यहाँ पर रिपोजेस कर सकते हैं, मतलब उसकी जो ऑक्यूपेशन है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर एक एक्टिविस्ट हैं जिनका नाम है सी के जानू। ठीक है, सी के जानू एक आदिवासी एक्टिविस्ट हैं, has also pointed out that one of the violator of the constitutional rights guaranteed to the tribal people are government in the various states of India. ठीक है, मतलब ये बोलते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो ट्राइबल लोग हैं उनको यहाँ पर क्या किए गए अधिकार दिए गए हैं, है ना, जो लैंड वाला अधिकार मैंने अभी आपको बताया। लेकिन यहाँ पर जो ये आदिवासी एक्टिविस्ट हैं सी के जानू, उनका कहना यह है कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो ट्राइबल लोगों को राइट यहाँ पर दिए गए हैं उनके जो सबसे बड़े वायलेटर हैं, है ना, जो उस पर्टिकुलर राइट्स को यहाँ पर वायलेट करते हैं वो कौन है, जो भी अलग अलग स्टेट्स में आपको सरकारें देखने को मिलती है उनके द्वारा यहाँ पर वायलेशन किया जाता है। मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रोविजंस हैं उनका वायलेशन स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर हो रहा है। ये क्यों कह रहे हैं, for it they who Who allow non tribal encroachers in the form of timber merchants. अब क्या होता है कि जंगलों वगैरह में जो नॉन ट्राइबल यहाँ पर इंक्रोचर्स होते हैं, इंक्रोचर्स का मतलब ये होता है कि जो जबरदस्ती क्या करेंगे कि जो आपका लैंड है ना उसको इंक्रोच करते हैं, उस पर हक जताने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि सरकार ने जो है, ये तो सरकार ही अलाउ करेंगी ना कि भाई जंगलों में जाके आप क्या करिए कि टिम्बर मर्चेंट के रूप में जाइए, पेड़ को काटिए और जो भी यहाँ पर लकड़ी वगैरह होती है उसको इकट्ठा करो। फिर पेपर मिल वगैरह वाले लोग यहाँ पर आते हैं to exploit tribal land, tribal जो लैंड है उसको एक्सप्लॉइट करो, पेड़ पौधे यहाँ पर काटो, and to forcibly evict tribal people from their traditional forest in the process of declaring forest as reserved और एज सेंचुरीज, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि मैंने आपको बताया था कि ट्राइबल लोगों का जो एरिया होता है ना उसको रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर देते हैं। तो रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर देंगे तो क्या होगा कि आपको उसका एक्सेस नहीं मिलेगा, अगर आपका घर वहां पर आता है तो आपको बाहर निकाल दिया जाएगा। फॉरेस्ट वगैरह के जो प्रोड्यूस होते हैं उनको आप इकट्ठा नहीं कर सकते हो, और कई बार क्या होता है कि उसको सेंचुरीज वगैरह में भी आप कन्वर्ट कर देते हो। तो इसकी वजह से क्या होता है कि सरकार जो है वो राज्य सरकार यहाँ पर परमिट करेगी, है ना, या सेंट्रल गवर्नमेंट परमिट करेगी, तभी तो इस तरीके की एक्टिविटीज जो है वो आपको देखने को मिलेंगी ना। तो इसीलिए यहाँ पर ये आदिवासी जो एक्टिविस्ट हैं सी के जानू जी, उनका यहाँ पर ये कहना है कि जो स्टेट गवर्नमेंट होते हैं उनके भी अलग अलग तरीके के प्रोविजंस हैं, ठीक है, जिसकी वजह से जो नॉन ट्राइबल इंक्रोचर्स हैं वो यहाँ पर जंगलों में आते हैं और जो भी यहाँ पर इनका लैंड है इसको यहाँ पर नुकसान पहुंचाते हुए दिखाई देते हैं, है ना। तो कॉन्स्टिट्यूशन में जो चीजें यहाँ पर लिखी गई हैं उनका जो वायलेशन यहाँ पर होता है वो किसके द्वारा किया जा रहा है, वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जा रहा है। She has also noted that in cases where tribals have already been evicted and cannot go back to their land, they must be compensated. ठीक है, अगर मान लीजिए कि किसी को यहाँ पर बाहर निकाल दिया, इविक्शन मतलब वहां से बाहर निकालना, तो इनका कहना यहाँ पर यह है कि अगर मान लीजिए कि किसी को इविक्ट कर दिया गया है और अब यहाँ पर क्या है कि वापस जाना जो है वो बहुत मुश्किल है, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, मतलब आप ये कह सकते हैं कि कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि उन लोगों को वापस वहां पर भेजा जा सके, क्योंकि वहां का जो पूरा का पूरा नक्शा है वो यहाँ पर बदल चुका है, अब जाने का कोई फायदा भी नहीं है और कोई पॉसिबिलिटी भी नहीं है। तो ऐसे लोगों को यहाँ पर क्या है कि कंपनसेशन जो है वो यहाँ पर देना चाहिए, है ना। कंपनसेशन का मतलब यहाँ पर क्या है कि भाई क्योंकि आपने उनका घर उनसे छीना है तो उनको मनी यहाँ पर आप प्रोवाइड करिए, अलग अलग तरीके के जो सपोर्ट होते हैं वो यहाँ पर प्रोवाइड करिए, ताकि यहाँ पर क्या होगा कि उनको बेनिफिट जो है वो इन फ्यूचर देखने को मिले, मतलब कंपनसेशन यहाँ पर मिलना चाहिए। जैसे किसी का कोई नुकसान हम कर देते हैं तो हम उसको कंपनसेशन देते हैं ना कि भाई ठीक है ये ले दस रुपये ले लो, है ना, और अब जो नुकसान हो गया वो हो गया, अब उसको तो बदला नहीं जा सकता है, तो हम क्या करेंगे कि हम उसको जो है वो कंपनसेशन यहाँ पर देते हैं। फिर अगली बात है कि that is the government must draw plans and policies for them to live and work elsewhere. ठीक है, मतलब कि सरकार को क्या करना चाहिए कि प्लान्स बनाने चाहिए, पॉलिसीज बनानी चाहिए, ताकि वो क्या है कि किसी दूसरी जगह पर रह सके और काम कर सकें, है ना। अब उनके घर को तो आपने छीन लिया है, लेकिन ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो किसी और जगह पर जाएं और वहां पर रह सकें, वहां पर काम कर सकें। इस तरीके के प्रोविजन भी आपको जो है वो करने पड़ेंगे। तो ये भी बात यहाँ पर जो है वो सी के जानू जी के द्वारा बताई गई है।
After all government spend large sums of money on building industrial और अदर प्रोजेक्ट, है ना। मतलब कि सरकार क्या करती है कि जो भी इंडस्ट्रियल और अदर प्रोजेक्ट वगैरह होते हैं उसमें इतना पैसा जो है वो यहाँ पर खर्च करती है, no doubt. On lands taken from tribals, और जिस पर्टिकुलर लैंड पर ये इंडस्ट्रीज बन रहे हैं, जो प्रोजेक्ट यहाँ पर चल रहे हैं, वो किसके प्रोजेक्ट हैं भाई? जो गरीब व्यक्ति हैं, जो जंगलों में यहाँ पर रह रहे हैं, उनकी लैंड पर आप इस तरीके के जो प्रोजेक्ट है वो बना रहे हो। So why should they be reluctant to spend even very modest amount on rehabilitating the displaced. मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि जिनको आपने उस जंगलों से बाहर निकाला है उनको रिहेबिलिटेट करने के लिए, रिहेबिलिटेट मतलब यहाँ पर क्या होता है कि उनको पुनर्स्थापित करने के लिए कि कहीं पर कोई जगह दे दो जहां पर वो लोग रह सकें, कहीं पर कोई काम दे दो जहां पर वो काम कर सकें। तो जब इतना सारा पैसा आप इंडस्ट्रियल और जो दूसरे प्रोजेक्ट होते हैं उनको इस्टेब्लिश करने में खर्च कर रहे हो, तो इनके रिहेबिलिटेशन में जो है वो आप पैसा छोटा सा अमाउंट जो है वो यहाँ पर क्यों नहीं खर्च कर पा रहे हो? तो ये भी यहाँ पर इनके द्वारा जो है वो क्वेश्चन पूछा गया है कि इनका डिस्प्लेसमेंट अगर आपने किया है तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप यहाँ पर क्या करो कि इनको जो है वो थोड़ा सा चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करो, कंपनसेशन प्रोवाइड करो, इनका रिहेबिलिटेशन जो है वो यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए। तो मैंने अभी आपको जो इस पूरे के पूरे हेडिंग में यहाँ पर बताया आदिवासी लोगों की डिमांड्स यहाँ पर क्या हैं, है ना। तो आदिवासी की जो डिमांड्स हैं वो जो उनके एक्टिविस्ट वगैरह होते हैं उनके द्वारा निकलकर सामने आएंगे कि भाई जिन चीज़ों का अधिकार उनको बहुत पहले से है, ट्रेडिशनली जो चीज़ें उनको बिलोंग करती हैं उनको वो चीज़ें मिलनी चाहिए, और इसके लिए जो अलग अलग तरीके की कानून की व्यवस्था यहाँ पर करी गई है उन कानून की व्यवस्था के तहत यहाँ पर क्या है कि आपको वो सारे के सारे जो प्रोविज़न है वो यहाँ पर फॉलो करने हैं, है ना। जैसे मैंने आपको ये बताया कि कंपनसेशन मिलना चाहिए, उनका रिहेबिलिटेशन जो है वो यहाँ पर करना चाहिए। तो इससे क्या है कि अगर आपने उनको यहाँ से बाहर भी निकाला हुआ है तब भी हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि चीज़ों को थोड़ा कंट्रोल कर पाएंगे, है ना। तो हम क्या कह सकते हैं कि अलग अलग तरीके के प्रोविज़न है, कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में आपको देखने को मिलेंगे और कुछ अलग अलग तरीके के लॉज हैं जिसमें ये चीज़ें कंफर्म करने की कोशिश करी गई है कि जो भी मार्जिनलाइज सोसाइटी आपको हमारे देश में देखने को मिलती है इनको हम किस तरीके से एम्पावर कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम इनको सपोर्ट नहीं करेंगे, इनको अपने साथ लेकर नहीं चलेंगे तो इन फ्यूचर भी प्रॉब्लम्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी और आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ये लोग फिर पीछे ही रहते हुए आपको दिखाई देंगे। तो इसीलिए यहाँ पर क्या है कि अलग अलग तरीके की जो डिमांड्स हैं वो यहाँ पर आपको बताई गई हैं और इसी पर्टिकुलर डिमांड्स में 1989 का जो एस सी एस टी एक्ट है उसमें भी कई सारे प्रोविजन जो हैं वो आपको बताए गए हैं, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को समझ कर, है ना, हम क्या कर सकें कि उनको थोड़ा सा एम्पावर करें, थोड़ा प्रोटेक्शन हम उनको यहाँ पर प्रोवाइड करें ताकि वो लोग भी अपना जीवन बहुत सही तरीके से जीते हुए देखने को मिले। अब इसका आखिरी पार्ट हम डिस्कस करते हैं जिसमें कंक्लूजन है। कंक्लूजन का मतलब यहाँ पर यह हुआ कि पूरे के पूरे चैप्टर में आपने क्या समझा, उसका क्या अंडरस्टैंडिंग है, वो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। As we can see, the existence of a right or a law or even a policy on paper does not mean that it exists in reality, है ना। मतलब अगर मान लीजिए कि आपने कोई चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन में, किसी अगर आपने कानून में या किसी भी पॉलिसी में आपने चीज़ें वो बोल दी हैं, है ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो रियलिटी में जो है वो चीज़ें इंप्लीमेंट हों, है ना। जब तक वो क्या है कि ग्राउंड लेवल पर आपको इंप्लीमेंट होता हुआ नहीं दिखाई देगा जिसको उसके बेनिफिट चाहिए, अगर उसको आप बेनिफिट नहीं प्रोवाइड करोगे तब तक यहाँ पर क्या होगा कि इसका कोई मतलब जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा, है ना। तो लॉज में क्या लिखा गया है, रूल्स में क्या लिखा गया है, वो चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है जब तक क्या होगा कि उसका इंप्लीमेंटेशन हम यहाँ पर नहीं करते हैं। People have had to constantly work और make effort to translate these into principle that guided the action of their fellow citizens और इवन their leaders. मतलब आप ये कह सकते हैं कि सभी लोगों को यहाँ पर मिलजुल कर यहाँ पर काम करना होगा, है ना। ये क्या है कि ये किसी एक व्यक्ति का काम यहाँ पर नहीं हो सकता है कि भाई जो हमारे लीडर्स ने कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर चीज़ें लिखी हैं उनको इंप्लीमेंट करना है, है ना। लेकिन हम लोग सब लोग अगर मिलकर काम करेंगे तो डेफिनेटली इसके जो बेनिफिट्स यहाँ पर होंगे, जिनको मिलने चाहिए उनको हम यहाँ पर प्रोवाइड कर पाएंगे। The desire for equality, dignity and respect is not new, है ना। हमेशा से आप लोग यहाँ पर क्या है कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन वगैरह के बारे में भी आपने सुना होगा या आगे की क्लासेस में आप पढ़ोगे तो उस टाइम पीरियड से इक्वलिटी, डिग्निटी, है ना, और रिस्पेक्ट वगैरह जो है वो चीज़ें यहाँ पर चली आ रही है और कोई नई चीज़ नहीं है जिसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। और जो आज के टाइम पीरियड पर भारत में अलग अलग कम्युनिटीज़ यहाँ पर डिमांड डिमांड करती हैं, जो मार्जिनलाइज कम्युनिटी है वो भी तो इक्वलिटी, डिग्निटी और रिस्पेक्ट की बात कर रहे हैं। जो S C S T act आपको देखने को मिलेंगे वो भी इक्वलिटी, डिग्निटी और रिस्पेक्ट की बात कर रहे हैं। तो हमें यहाँ पर एक चीज़ ये ध्यान रखना पड़ेगा कि हम जो है वो इस चीज़ को जो है वो इंश्योर करें, केवल लिखने मात्र से या बोलने मात्र से या प्रिंसिपल बनाने से ये चीज़ें नहीं होने वाली हैं। जब तक ग्राउंड लेवल पर इसका इंप्लीमेंटेशन नहीं होगा तब तक रिजल्ट नहीं मिलेंगे। It had existed in the different form throughout our history as you have seen in this chapter. मतलब पहले से ही अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि इक्वलिटी, डिग्निटी वगैरह देखने को मिल रहे हैं और अलग अलग चैप्टर्स में हमने ये चीज़ें जो है वो यहाँ पर पढ़ी हैं। Similarly in the democratic society, democratic society मतलब जहां पर जनता का रूल आपको देखने को मिलेगा, similar similar processes of struggle, writing, negotiations and organising needs to continue. मतलब कि जैसे पहले से यहाँ पर बात हो रही है ना, स्ट्रगल कर रहे हैं लोग यहाँ पर अपने राइट्स के लिए, है ना, अलग अलग तरीके के यहाँ पर लेख लिखे जा रहे हैं, अलग अलग तरीके के नेगोशिएशंस यहाँ पर होते रहते हैं। तो वो चीज़ें क्या है कि वो लगातार अगर यहाँ पर कंटिन्यू होती रहेंगी तभी हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि आज के टाइम पीरियड पर जो मार्जिनलाइज यहाँ पर सोसाइटी है, जो कम्युनिटी आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो आदिवासी हो चाहे वो कोई धर्म वाले लोग हों, आप उनको अगर एम्पावर करना चाहते हो, उनको आगे लेकर आना चाहते हो, तो इन्हीं पॉलिसीज रूल्स के तहत, है ना, चीज़ों का जो इम्प्लीमेंटेशन होगा वो आप यहाँ पर इंश्योर करोगे, ठीक है। तो जो स्ट्रगल है वो यहाँ पर चलती रहनी चाहिए और सरकार को भी यहाँ पर सोचना चाहिए कि भाई हमें यहाँ पर क्या है कि इस चीज़ के ऊपर काम करना पड़ेगा ताकि जो ट्राइबल लोग हैं, जो दलित कम्युनिटी हमारे देश में आपको देखने को मिलेगी, इन सभी लोगों को हम यहाँ पर अपलिफ्ट कर सकें। तो ये था पूरे के पूरे चैप्टर का एक्सप्लेनेशन, One Shot Revision. मतलब इसमें क्या हुआ कि जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, है ना, आपके इस चैप्टर में बुक में जो लिखी थी वो सब चीज़ें मैंने बहुत ही क्रिस्टल क्लियर तरीके से आपको एक्सप्लेन कर दी है। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन आप सबके लिए ओपन है, आप उसमें ज़रूर मेंशन करिएगा। लेकिन मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि आपको ना बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है क्वेश्चन आंसर की, है ना। क्वेश्चन आंसर्स जो है वो मैं आपको प्रिपेयर कराऊंगा, कौन से क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं, क्या करना होगा, किस तरीके से करना होगा, वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन चैप्टर को समझना इस पर्टिकुलर सेशन के तहत ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एक बार चैप्टर को आप समझ लो अच्छे से। चैप्टर अगर आपको समझ में आ जाएगा तो फिर क्वेश्चन आंसर्स को लिखने में कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होने वाली है, ठीक है, क्लियर। चलिए, अब कई सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका कहना ये होता है कि सर अगर मान लीजिए कि हमें दूसरे चैप्टर्स देखने हैं या दूसरा कोई सब्जेक्ट प्रिपेयर करना है तो हम कैसे प्रिपेयर करें, वीडियोस कहाँ से देखें। तो देखिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप देखोगे ना तो कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको मिल जाएंगी। अगर आप थोड़ा और सिस्टमेटिक तरीके से देखना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार ना गूगल पर जाकर magnet brains dot com, magnet brains मेरी टी शर्ट पर लिखा हुआ है, है ना, डॉट कॉम जो है वो आप यहाँ पर कर दीजिएगा तो आपके सामने इस तरीके का एक पेज जो है वो ओपन होगा। अब इसमें देखो अलग अलग तरीके के टैब्स हैं, ठीक है। जैसे अगर आप देखेंगे इंग्लिश मीडियम हो गया, CBSE, spoken, NTSE, olympiad, UP board, ठीक है, और दूसरे जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है। तो आप जैसे मान लो कि CBSE इंग्लिश मीडियम में जाना है, अब जैसे आपने CBSE इंग्लिश मीडियम में क्लिक किया तो अलग अलग तरीके की चीज़ें अवेलेबल हैं, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि आपने ये class 8 देखना है तो class 8 पर आपने क्लिक कर दिया, तो जैसे ही आपने class 8 यहाँ पर क्लिक किया तो आपको ये अलग अलग तरीके की जो यहाँ पर टीचर्स हैं उनके सबके सब्जेक्ट आ जाएंगे। साइंस आ गया, मैथ्स आ गया, इंग्लिश आ गया, ठीक है। इसी तरीके से Social Science भी आपको देखने को मिलेगा, तो ओपन हो जाएगा। अब जैसे ही आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पर क्या है, Social Science को आपने ओपन किया तो यहाँ पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, है ना। जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, अंडरस्टैंडिंग सेकुलरिज्म, ये सब चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई हुई हैं, तो आप इनको देख लीजिएगा। सारे चैप्टर्स यहाँ पर आपको अवेलेबल हैं, इनको ओपन करके आप देख सकते हैं और वीडियो के तहत उस चैप्टर को अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो। जैसे आपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वाला चैप्टर यहाँ पर खोला, इसको प्ले करके आप इस वीडियो को देख लीजिएगा। हर एक चीज़ जो आपकी बुक में लिखी हुई है वो चीज़ें मैंने एकदम क्रिस्टल क्लियर तरीके से आपको समझा दी है। अगर आपने इस सेशन को पूरा कंप्लीट यहाँ पर देखा है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना फीडबैक देकर जाइएगा और Magnet Brains को अपने दोस्तों को भी रिफर करना, क्योंकि यहाँ पर केजी से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की जो भी क्लासेस होती हैं वो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर फ्री प्रोवाइड की जाती हैं, आपसे कोई भी चार्ज यहाँ पर नहीं लिया जाता। अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ, अलग अलग ग्रुप्स में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एट्थ क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं इस वीडियो के तहत अपनी प्रिपरेशन को यहाँ पर स्टार्ट कर सकें। अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ मिलूंगा, तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much.